चलिए तो अपन देखते हैं बेटा कनेक्टिंग लिंक, फिर से देख लीजिए एक बार, ठीक है। प्रोटीरियोस्पॉन्जिया, ठीक है बेटा, ये क्या है? Choanoflagellates between protozoa and sponges. देखिए प्रोटोजोआ बेटा है, आपको पता है कि सिंगल सेलुलर एनिमल है, एंड ये जो स्पॉन्जेस होते हैं ये फर्स्ट स्टार्ट हो चुका है फाइलम स्पॉन्जेस का, ठीक है। तो इनका कनेक्टिंग लिंक है प्रोटियोस्पॉन्जिया, ठीक है। इसके बाद पेरीपेटस आपको पता है बेटा एनिलिडा एंड आर्थ्रोपोडा का है, नियोपिलिना एनिलिडा एंड मोलुस्का के बीच का है। इसके बाद chimera, it is Chondrichthyes and Osteichthyes, मतलब cartilaginous fishes and bony fishes के बीच का है ये बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद लंग फिश, जिसको प्रोटस प्रोटोप्टेरस जो भी लिखा है इसने, ऑस्टियोइक्थिस एंड एम्फीबिया के बीच में है, ठीक है। आपको पता है बेटा ऑस्टियोइक्थिस मतलब bony fishes, bony fishes and किसके बीच में? एम्फीबिया, एम्फीबिया मतलब फ्रॉग, इन दोनों के बीच में एक कनेक्टिंग लिंक है, ठीक है। इसके बाद आर्कियोटेरिक्स लिथोग्राफी है, आपको पहले ही बता चुका हूँ बेटा, रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स के बीच में है। एंड इसके बाद टोरोथेरियन, ठीक है, ये भी रेप्टाइल्स एंड मैमल्स के बीच में एक है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल आ सकते हैं आपको, ठीक है। चलिए इसके बाद लिविंग फॉसिल, लिविंग फॉसिल के एग्जाम्पल क्या है, देखिए change during course of evolution, जैसे लिम्युलस था, लिम्युलस को भी अपन ने बोला था बेटा कि वो एक लिविंग फॉसिल है। नियो, नियोपिलिना ये भी एक लिविंग फॉसिल है, ठीक है। लैथिमारिया, ठीक है, ये भी एक कनेक्टिंग लिंक है बेटा। एंड ये, ये चारों भी क्या है, ये लिविंग फॉसिल की कैटेगरी में आते हैं, ओके। चलिए फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था बेटा एटाविज्म, एक कैरेक्टरिस्टिक था एटाविज्म, मतलब रीअपेयरेंस ऑफ एंसेस्ट्रल कैरेक्टर्स। मैंने आपको बताया था ना बेटा, आज की डेट में जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो 2 सेंटीमीटर की टेल बोन के साथ पैदा हो रहे हैं, इसको ही तो एटाविज्म बोला था। जिसके एग्जाम्पल क्या है बेटा, ठीक है, देखिए ह्यूमन बेबी विद टेल, ठीक है, लार्ज पॉइंटेड कैनाइन, ठीक है, दांत जो होते हैं कैनाइन टीथ, ये एकदम ज्यादा पॉइंटेड आ जाना, ये भी आप ऐसे बोल सकते हैं एटाविज्म का ही कैरेक्टर है। Extra nipples, more than 2 nipples जो होते हैं फीमेल्स में भी होते हैं, ठीक है, तो उसको आप ऐसे बोल सकते हैं this is also atavism. And dense bony hair, ठीक है। तो मैंने आपको एक, अ, एक फोटो दिखाया था उस टाइम पे कि उसके चेहरे पे पूरे बाल बाल हो गए थे, है ना, तो दैट इज आल्सो एटाविज्म का एग्जाम्पल है बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस, ठीक है, तरुल इतना लेट आया, ठीक है। तो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस देखिए बेटा, मैंने आपको पहले बताया था कि एक था, सबसे पहले का कौन था, एक था बेयर, बेयर लॉ था, एंड उसके बाद आया हैकेल।
तो बेयर ने सबसे पहले बहुत सारी थ्योरी दिया था एम्ब्रियोलॉजी के लिए कि, अ, उसने बोला था कि जो जनरलाइज कैरेक्टर्स है वो पहले डेवलप होते हैं, बाद में स्पेशलाइज कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद हैकल ने दूसरा एक फॉर्मूला दे दिया था, उसने अपना एक नया ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट फाइलोजेनी इस तरह की थ्योरी दिया था बेटा। एंड उसने बहुत सारी चीज़ों को बताने की कोशिश किया था, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि बेयर ने बोला कि ये जो होता है ये गलत लॉ है करके, क्योंकि सारे के सारे जो animals है अपनी एम्ब्रियोनिक लाइफ में अपनी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री नहीं बता पाते हैं। कुछ-कुछ animals होंगे जो बता पाते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था कि गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं ह्यूमन एम्ब्रियो में जो कि रिजेंबल करते हैं लेप-, रेप्टिलिया एंड फिशेस से, ठीक है। लेकिन हर, हर ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं कर पाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट फाइलोजेनी या रिकैपिचुलेशन थ्योरी, ये जो अर्न्स्ट हैकल की थ्योरी थी, इसको डिस्कार्ड कर दिया था। किसने किया था बेटा? इसको डिस्कार्ड किया था, डिस्प्रूव्ड बाय वॉन बेयर। देखिए यहाँ पे लिखा ही हुआ है, it was disproved by von Baer, यही चीज वहाँ पे लिखी हुई है, वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए evidences from biogeographical distribution. तो मैंने आपको बताया था बेटा कि पैंजिया थी, जैसे मैं बोला ये अर्थ है, ये अर्थ के ऊपर ये पूरे जो कॉन्टिनेंट थे, ये हो गया ऑस्ट्रेलिया, ये हो गया साउथ अमेरिका, ये नॉर्थ अमेरिका, ये एशिया, ठीक है, यूरोप, ये सारे एक साथ ही थे। जब धीरे-धीरे टेक्टोनिक प्लेट्स मूवमेंट होते गया तो ये एक दूसरे से दूर चले गए, ठीक है। तो ओरिजिनली वो क्या थे, पैंजिया था, लेकिन धीरे-धीरे वो सेपरेट होते गए बेटा, तो जिसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट बनते चले गए, अलग-अलग रियल्म बन गए। रियल्म मतलब रियासतें, रियासतें आप बोल सकते हो या ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एरिया आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप ऐसे बोल सकते हो कि छह रियल्म बने थे, ठीक है। इसको देने वाले साइंटिस्ट के बारे में भी देखते हैं, near Arctic, Palaearctic, Neotropic, Oriental realm, Ethiopian and Australian, ठीक है। मेरा आपसे एक क्वेश्चन है बेटा, और ये क्वेश्चन एम्स में भी आ चुका है कि इंडिया कौन से रियल्म में आता है, बताओ। यस, ठीक है। तो आपको पता है बेटा इंडिया जो है वो ओरिएंटल रियल्म में आता है, ठीक है। तो इसको अपने को याद रखना है, ठीक है। अच्छा, निशिका आई है बाबा? Nishika can you please read this for me? Read करो बेटा। हाँ ये पढ़ो बेटा।
ठीक है बेटा, एक सेकंड रुकिए। सबसे पहले इसको जो दिया था बेटा, इसको पीएल स्क्लेटलर ने दिया था 1858 में। बाद में इसका अल्फ्रेड आर वेलेस 1876 में इसने फिर से इसको रीमॉड्यूलेट कर दिया था बेटा, एंड डिपेंडिंग ऑन दैट छह रियल में इसको डिस्ट्रीब्यूट किया था। और मैंने आपको बताया था अलग अलग जगह पे अलग अलग ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं। ठीक है, पढ़ो बेटा इसके आगे। ठीक है बेटा, तो आपको पता है इतनी सारी चीजें ये आप, आपको याद रखने वाली चीजें हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए जो कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि देखिए पाँच एक ओरिजिनल सीड ईटिंग इंसेक्ट थी, फिंच थी। ठीक है बेटा, मैंने आपको इसका साइंटिफिक नाम भी बताया था, इसका साइंटिफिक नेम था जियोस्पीजा। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है बेटा कि डार्विन फिंचेस का साइंटिफिक नेम क्या था। अब डार्विन फिंच का ओरिजिनली जियोस्पीजा था, लेकिन इस वाली का नाम अलग हो जाएगा फिर, ठीक है, इसका नाम अलग हो जाएगा। जियोस्पीजा कुछ इंसेक्टा हो जाता है, कुछ अलग-अलग हो जाता है बेटा, इनके छह अलग-अलग नाम रहेंगे फिर। ठीक है, इतना डिटेल में मत जाइए, बस इतना याद रखिए कि ओरिजिनल सीड ईटिंग वैरायटी थी, उसमें से ट्री फिंच बनी, उसी से वेजिटेरियन फिंच बनी, इंसेक्ट खाने वाली बनी, ग्राउंड फिंच बनी एंड ये सिंगिंग फिंच बनी एंड वुडपेकर मिली। ठीक है बेटा, तो इस तरह से छह से ऑलमोस्ट एक स्पीशीज से बेटा तेरह अलग-अलग स्पीशीज बनी थी। तो अगेन ये क्या हो रहा है, अगेन आप ऐसे बोल सकते हो दिस इज अडेप्टिव रेडिएशन, और इसको आप डाइवर्जेंट evolution ही बोलेंगे, है ना। ठीक है, चलिए इसके बाद ये देखिए, ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है बेटा आपको, लेकिन बहुत बढ़िया है, इवन ये बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन लगी मुझे भी। देखिए group of thirteen species were form, ये तो पता है अपने को। Vegetarian finches are largest and warbler finches are shortest, ठीक है, ये भी याद रखना है। अच्छा, लेकिन ये जो हुआ था ये किस जीन की वजह से हुआ था, मैंने आपको पहले ही बताया था। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक बार फिर से इस कंसेप्ट को याद कीजिए बेटा, हो सकता है किसी ने छोड़ दिया हो ये कंसेप्ट कि कैसे ये स्पीशीज बनी, तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ। देखिए क्या हुआ होगा उस टाइम पे कि ये एक दो तीन चार पाँच छः, ग्रुप ऑफ आइलैंड थे जो गैलापागोस आइलैंड जिसको बोलते हैं बेटा अपन, ठीक है। तो यहाँ पे 200 फिंचेस आ गई, यहाँ 200 आ गई, यहाँ 200 आ गई, यहाँ 200 आ गई, यहाँ 200 आ गई। तो 200 करते करते हर यहाँ पे 200 200 आ गई। अब हुआ क्या, इसमें से यहाँ पे जो अवेलेबिलिटी ऑफ द फूड थी वो सिर्फ और सिर्फ सीड था। वेरी क्लियर। यहाँ पे क्या था, सिर्फ और सीड, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फ्रूट था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कैक्टस था। इस तरह अलग-अलग जगह पे अलग-अलग था। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही ऑर्गेनिज्म यहाँ पे आए, 200 आई थी, 200 में से 190 मर गई, सिर्फ 10 बची, 10 मेल एंड 10 फीमेल। वेरी क्लियर बेटा, 10 मेल एंड 10 फीमेल। तो इस तरह से ये 10 कैसे तो भी उन्होंने पता है क्या, इनको सीड खाने की आदत थी, लेकिन यहाँ पे उन्होंने फ्रूट खाना चालू कर दिया 10 लोगों ने, यहाँ पे इंसेक्ट खाना चालू कर दिया, इन्होंने कैक्टस चालू खाना चालू कर दिया। अब हुआ क्या है कि ये 10 जो थी, ये 10 की 10 बची थी, 10 में से 5 थी मेल, ठीक है, एंड 5 थी फीमेल। तो 5 इन दोनों ने रिप्रोड्यूस किया। अब लेकिन आने वाली जो जनरेशन बनी, आने वाले जो बच्चे इनके बने, इनकी जो चोंच थी वो अलग थी, ठीक है। तो इन पांचों ने मिलके 5 या 10 ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किए, फिर वो 5-10 ने फिर से आपस में रिप्रोड्यूस किए और फिर से, तो इनके जो आप ऐसे बोल सकते हो ना बीक में ये मॉडिफिकेशन आते गया नेक्स्ट जनरेशन में। जो फर्स्ट जनरेशन आई थी वो तो 10 ही बच गए थे, लेकिन उन्होंने कैसे तो भी उस एनवायरनमेंट में खुद को अडेप्ट करने की कोशिश की। जब इनके बच्चे आए तो उनमें मॉडिफिकेशन हुआ बीक में, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल था B M P four genes, beak modification sorry morphogenic protein, ठीक है। तो ये जो जीन था जिसकी वजह से उनके बीक में चेंजेस आते गए बेटा, ठीक है। तो ये अपने को याद रखना है, ठीक है। चलिए एविडेंसेस ऑफ अडेप्टिव रेडिएशन, ठीक है। देखिए the process of evolution of different species in a given geographical area starting from point and literally radiating from areas of other geography is called adaptive radiation. Adaptive radiation lead to divergent evolution, it gives rise to variety of organism, ठीक है बेटा। तो अपने को पता है इसके दो ही एग्जाम्पल है एनसीईआरटी में दिए हुए, एक है डार्विन की फिंचेस अलग-अलग बन गई और दूसरे है ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स। आपको पता है ना बेटा, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स एक थे, एक उनका कॉमन एंसेस्टर रहा होगा, लेकिन कोई उसमें से कोआला बन गया, कोई उसमें कंगारू बन गया, कोई बैंडिक्वेट बन गया, कोई फ्लाइंग ये बन गया, ठीक है। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं बेटा कि एक ही जगह से ये अलग-अलग ऑर्गेनिज्म निकल पाए हैं, ठीक है। तो ये ऑस्ट्रेलियन इनिशियल इनके एंसेस्ट्रल फॉर्म था, उसी से tiger cat, banded anteater, marsupial rat, kangaroo, wombat, bandicoot, koala, marsupial mole, sugar glider and Tasmanian wolf, ये अलग-अलग बन गए, ठीक है बेटा। इसके बाद ये जो था ये तो अपन देख ही चुके हैं बेटा कि अलग-अलग डार्विन की फिंचेस कैसे बन गई थी। तो इसको आप ऐसे भी स्किप कर सकते हैं बेटा, ठीक है, अपने को बहुत अच्छे से आता है, है ना, ठीक है, यही डायग्राम में दिया हुआ है।
ठीक है। तो this is also an example of adaptive radiation, ठीक है। चलिए कुछ भी नहीं, इसमें सिर्फ डायग्राम है बेटा। ओके ओके, इस चीज को पढ़ लीजिए। Nishika read this for me. ठीक है बेटा, देखिए <clears throat> जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये देखिए, ये कंसेप्ट हो सकता है कि किसी को पहली बार में ना समझा हो, तो फिर से एक बार देखिए क्या बोल रहा है ये। देखिए ये जो है ये है प्लेसेंटल मैमल, ये जो है ये है ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल। ये दोनों दोनों ओरिजिन वाइज अलग-अलग है। एंड यहाँ पे बेटा एक शीट में ना पता है आपको डिफरेंस नहीं दिया है, लेकिन मैंने आपको डिफरेंस भी लिखवा के दिया था। मैंने आपको बोला था कि जो कंगारू होते हैं वो मोनोफाइडोंट होते हैं, जो प्लेसेंटल मैमल्स होते हैं वो डायफॉइडोंट होते हैं, जो कंगारू होते हैं या जो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स होते हैं ये दो महीने तक ही अपने बेबी को पेट में रखते हैं, ये लोग नौ महीने तक रखते हैं। ठीक है बेटा, ये इनके जो बच्चे होते हैं वो फुल्ली डेवलप होते हैं, इनके जो बच्चे होते हैं इनके पैर नहीं होते हैं, at the time of birth ये डेफ होते हैं, बहरे होते हैं, ये सारी चीजें है ना बेटा। तो ओरिजिन वाइज ये अलग-अलग स्पीशीज है, लेकिन अगर मैं दोनों स्पीशीज को एक साथ एक ही जगह पे अगर रख दिया तो क्या होगा? अगर मैंने दोनों स्पीशीज को एक साथ एक ही एनवायरनमेंट में रख दिया क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल ये है ऑस्ट्रेलियन मोल और ये हो गया प्लेसेंटल मोल। ये भी गड्ढे खोदना पसंद करता है, ये भी गड्ढे खोदना पसंद करता है, मतलब कहीं ना कहीं भले ही इनका ओरिजिन अलग-अलग है लेकिन ये एक ही जगह, जगह पे आके मिल रहे हैं। Both like to burrow. Very clear. देखिए जैसे आप यहाँ पे भी देख पा रहे हैं बेटा आप, ये देखिए ये प्लेसेंटल मोल है, ये मार्सुपियल मोल है, लेकिन दोनों को गड्ढे खोद के रहना पसंद है। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं बेटा, ये है प्लेसेंटल एंटीटर, ये है दूसरा एंटीटर, ठीक है, ये हो गया एंटीटर, ये वाला भी है, इसके पास एक नुम्बैट, इसको बोलते हैं अपन, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे नुम्बैट। लेकिन इन दोनों के पास अवेलेबिलिटी ऑफ फूड के नाम पे सिर्फ और सिर्फ एंट थी, तो भले ही इनका ओरिजिन अलग-अलग है लेकिन ये कहीं ना कहीं एक ही तरह का बिहेव कर रहे हैं। When two adaptive radiation takes place at a single environment that is called as adaptive convergence, है ना। ठीक है, मैंने आपको एक और एग्जांपल दिया था बेटा कि ये जो है प्लेसेंटल मोल का वोल्फ है और ये जो है ऑस्ट्रेलियन मोल का वोल्फ है, तो दोनों भी ऐसा नहीं है कि ये घास खाना चालू कर देगा, ये भी रैबिट ही खाता है, ये भी रैबिट ही खाता है। वेरी क्लियर। तो इसमें भले ही ये ओरिजिन वाइज डिफरेंट है लेकिन इनका जो हैबिटेट है, जो फूड हैबिट्स है, वो एक जैसे हो गई है। इसीलिए इसको मैं क्या बोलूँगा बेटा, इसको मैं बोलूँगा अडेप्टिव कन्वर्जेंस। भले ही दो अलग-अलग ओरिजिन के हैं, लेकिन एक एनवायरनमेंट में एक तरह का बिहेव करने लगते हैं। वेरी क्लियर बेटा, कितना इजी है यार। देखो इसी तरह ये आर्बोरियल ग्लाइडर है, ये फ्लाइंग करता है, ये भी फ्लाई करता है, ठीक है। ये बैंडिक्वेट है, ये टाइगर कैट है, ठीक है। इसके बाद डॉग लाइक कॉर्निवोरस, ठीक है। तो वुल्फ है, ये जितने भी ऑर्गेनिज्म है भले ही इनका ओरिजिन अलग है, लेकिन एक एनवायरनमेंट में आके वो एक तरह का बिहेव करते हैं। यही चीज यहाँ पे बोली गई है बेटा। तो अडेप्टिव कन्वर्जेंस क्रिस्टल क्लियर है आपको, ठीक है बेटा। चलिए, when two adaptive radiation takes place at a single place, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अडेप्टिव कन्वर्जेंस, ठीक है। तो इसके बाद आते हैं बेटा theory of evolution. Theory of evolution में आपको पता है बेटा चार मेन थियरीज है। नंबर एक, यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं बेटा, तो मैंने मार्क भी कर दिया है उनको कि सबसे पहला जो थियरी थी वो थी Lamarkism, ठीक है। दूसरी जो थियरी थी वो थी Darwinism. तीसरी जो थियरी थी mutation theory. Omkar, mutation theory किसने दिया था बेटा? ओमकार, ए ओमकार, आपको पता है बेटा Mutation theory किसने दिया था? जी किसने दिया? ह्यूगो डिवारिस, ठीक है बेटा। तो Lamarkism जो था वो लैमार्क ने दिया था, Darwinism, ठीक है। Mutation theory मैंने आपको बताया था ना बेटा कि ह्यूगो डिवारिस ने दिया था ऑर्निथेरा लैमार्कियाना प्लांट के ऊपर, फोर ओ क्लॉक प्लांट, या इसको आप मिराबिलिस जलापा भी बोलते थे। एंड सिंथेटिक जो थ्योरी थी वो बहुत सारे साइंटिस्ट ने मिलके दिया था। इसमें लैमार्क के भी कुछ पॉइंट्स थे, इसमें डार्विन के भी कुछ पॉइंट्स थे, इसमें Mutation को भी एक्सेप्ट किया था और अदर साइंटिस्ट के भी थियरीज को इंक्लूड किया गया था बेटा, है ना, ठीक है। तो ये चीजें तो मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ बेटा, बस तुम अब रिवाइज नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो लैमार्क को पढ़ लेते बेटा थोड़ा सा एक बार, ठीक है, दो मिनट में हो जाएगा। चलो निशिका पढ़ो बेटा इसको, लैमार्क को, इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स वाली, ठीक है। हम्म।
ठीक है बेटा, देखिए लैमार्क ने, मैंने आपको पहले ही बता दिया था बेटा, इसने चार से पाँच पॉइंट दिया था। नंबर एक, इसने इंटरनल वाइटल फोर्स के बारे में कुछ तो भी बोल दिया था, ठीक है। इसके बाद इसने एक्वायर्ड कैरेक्टर्स के बारे में बोला था, ठीक है, कि एनवायरनमेंट थोड़ा बहुत अफेक्ट डाल सकता है करके, ठीक है। Use and disuse of organ बताया था, एंड जो ये था बेटा कि इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर होता है, ठीक है। और एक और बात मैंने आपको बताया था कि इसकी जो बुक थी वो 1809 में इसने लिखा था, जिसका नाम था फिलोसॉफिक जूलॉजिक, ठीक है। लेकिन इसको सबसे बड़ा जो कॉम्पिटिटर था फ्यूचर में वो था डार्विन। एंड डार्विन आपको पता है बेटा कि Darwin was born in 1809, ठीक है। 1809 में डार्विन भी बना, अ, मतलब पैदा हुआ था कि जो, अ, फ्यूचर में लैमार्क का सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी होने वाला था, ठीक है। लैमार्क के बहुत सारी थियरीज को लैमार्क, अ, अ, जो अपना ये था बेटा डार्विन, उसने गलत प्रूव किया था। नंबर एक जो उसकी साइलेंट फीचर थे Lamarkism थे, वो था इंटरनल वाइटल फोर्सेस, कि ये बोलता है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में इंटरनल वाइटल फोर्सेस होती है, ठीक है। तो ये थियरी बिल्कुल सरासर गलत थी, देखिए मैंने पहले ही गलत मार्क करके रख दिया था। दूसरा था डॉक्ट्राइन ऑफ डिजायर्स, देखिए एक्वायर न्यू कैरेक्टर्स, ये भी इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ डिजायर्स। ये भी पॉइंट गलत था कि जो animals होते हैं उनको नए इसकी चाह नहीं होती है करके, ठीक है। नंबर तीन जो पॉइंट था बेटा, use and disuse of organ, ये 110% सही है। देखिए वहाँ पे लिखा है मैंने 100% करेक्ट करके, वेरी क्लियर। तो आपको पता है बेटा कि जिस ऑर्गन का अपन ज्यादा यूज करते जाएँगे वो और बढ़ते जाएगा। जैसे मैं बोल रहा हूँ ब्रेन, ब्रेन का अपन यूज करते चले गए तो फ्यूचर में आज की डेट में अपने ब्रेन की कैपेसिटी भी बढ़ गई है एंड उसका जो फंक्शनैलिटी है वो भी बढ़ गई है। अगर आप बोलेंगे जिस चीज का अपन ने यूज नहीं किया, जैसे कि निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन है, जैसे कि आप बोलेंगे अपेंडिक्स है, ये सारी चीजें अपन ने यूज नहीं की तो कहीं ना कहीं वो विलुप्त हो चुकी है। तो ये थ्योरी तो बिल्कुल सही है। फोर्थ जो थ्योरी थी वो मैंने बताया था बेटा 50% सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बोला है इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स। उसने बोला कि जिराफ जो थे, जिराफ लंबी गर्दन के साथ पैदा नहीं हुए थे, लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने, अ, लंबी गर्दन को एक्वायर किया एंड जब उनके बच्चे पैदा हुए तो वो भी लंबी गर्दन के साथ पैदा हुए थे। ये थ्योरी सही है 50%। लेकिन इसके बाद एक और साइंटिस्ट आए थे बेटा जिनका नाम था डॉक्टर ऑगस्ट विजमैन। क्या नाम था उनका? डॉक्टर ऑगस्ट विजमैन। देखिए बहुत छोटी-छोटी सी थ्योरीज है बेटा, छोटी-छोटी सी चीजें है, लेकिन इसमें से mcq आएगा ना, मैं चाहता हूँ आपका 110% ये चैप्टर ना ज़बरदस्त तैयार हो। एक भी mcq आए ना, चाहे वो हार्डी विनबर्ग, मैं आपको बता देता हूँ बेटा, हार्डी विनबर्ग के जितने क्वेश्चन अपन ने नहीं किया ना उतना कोई प्रैक्टिस नहीं करता है, ठीक है। एंड मैं आपको एक और बात बता दूं बेटा कि हार्डी विनबर्ग का आपको एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा कि जो नहीं, नहीं जम रहा होगा, ठीक है। इसके अलावा भी आप बुक्स खोल के देखिए, आपको लगता है कि हार्डी विनबर्ग का इक्विलिब्रियम का नहीं जम रहा है तो बिंदास मेरे को बोल देना बेटा, ठीक है। चलिए बहुत अपन कर चुके हैं, 110% अपन कोशिश करेंगे बेटा कि इसके ऊपर जो बाकी लोग, देखिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ बेटा, evolution ऐसा चैप्टर है ना कि सभी लोग, मतलब 90% of the people skip this chapter. Even मैंने, अ, हालत देखी है एमआर के जो आपके बच्चे थे ना रिपीटर्स के, उस, उन लोग ये चैप्टर्स के बहुत सारे कंसेप्ट स्किप करते थे। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे कि जिनका, अ, इलेवेंथ के बहुत अच्छे से चैप्टर हो गए थे, ह्यूमन रिप्रोडक्शन के भी हो गए थे, लेकिन जो बच्चे थे ना जो एब्सेंट भी रहते थे इस चैप्टर के टाइम पे 110% अटेंडेंस थी, क्योंकि ये चैप्टर सभी को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है बेटा। और मैं चाहता हूँ ये चैप्टर ना आपके उंगलियों का खेल हो जाए बस, ठीक है। ये चैप्टर से आप बिल्कुल ना डरो, ठीक है। बहुत ईजी चैप्टर है और बहुत मज़ेदार चैप्टर है, ठीक है। चलिए बेटा, तो आपको पता है बेटा इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स ये जो है ये 50% सही है, क्योंकि ऑगस्ट विजमैन जब आया तो ऑगस्ट विजमैन ने बोला ये गलत बोल रहा है, बोले क्यों? क्योंकि मैंने माइस लिया है, बोले मैंने चूहे लिया, ठीक है, मैंने चूहे ले लिया, चूहों की 21 जनरेशन तक, 21 जनरेशन तक मैंने पूंछ को काट दिया, ठीक है, एंड मेल एंड फीमेल को रिप्रोड्यूस करने दिया। अब आप बोल रहे हो ना इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स होना चाहिए, तो आने वाली जो जनरेशन है वो तो विदाउट, अ, टेल आनी चाहिए, वेरी क्लियर। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हर बार जब वो, अ, चूहा पैदा हो रहा था तो उसके पास टेल प्रेजेंट थी, मतलब कहीं ना कहीं अनलेस एंड अनटिल ये जो, अ, कैरेक्टर्स है या ये जो इफेक्ट आया है उनके जर्म प्लास्ट सेल्स में नहीं होता है, या उनके जर्म सेल्स में नहीं होता है, या उनके स्पर्म सेल्स में नहीं होता है, तब तक वो इनहेरिटेंस नहीं हो सकता है। तो ये थ्योरी दिया था ऑगस्ट विजमैन ने। तो इस थ्योरी का नाम भी उसने क्या लिखा था, इस थ्योरी का नाम लिखा था उसने germ plast theory. Very clear बेटा, अनलेस एंड अनटिल ये उसके जर्म प्लास्ट को, उसके स्पर्म या ओवम वाले सेल्स को अफेक्ट नहीं कर सकता है, तब तक वो आने वाले बच्चे में इफेक्ट नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके सोमैटिक सेल्स में जो चेंज हुआ है, जैसे फॉर एग्जांपल आपके हाथ में कोई चेंज हुआ है, तो वो थोड़ी, अ, बच्चे में जा रहा है। बच्चे में क्या जा रहा है? बच्चे में जा रहा है स्पर्म एंड बच्चे में जा रहा है ओवम, ठीक है बेटा। तो उसी से वो बन रहा है। अगर उसमें चेंज हुआ तो फिर आने वाले बच्चे में वो प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। चलिए तो चलते इसके आगे बेटा, ठीक है। तो अपन देख चुके हैं ये, ओके, इस चीज को भी अपन थोड़ा सा कवर कर लेते हैं बेटा, ठीक है। तो यहाँ से पढ़ो बेटा।
जी हाँ पढ़िए बेटा, पढ़िए। ठीक है बेटा, चलिए तो ये आपको पता है कि बहुत सारे उसने एग्जाम्पल दिया था, इवन जिराफ के बारे में बोला था कि उसके आगे के पैर थोड़े इलोंगेट हो गई है, उसकी नेक थोड़ी सी लंबी हो गई, ठीक है। तो ये अलग-अलग एग्जाम्पल है। इवन आप ऐसे बोल सकते हो कि बहुत सारी ऐसी शार्क भी है आज की डेट में, सॉरी सुनाई दिया कि मैंने अभी तक कुछ बोला तो ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ बेटा कि बहुत सारे ऐसी, अ, थियरीज इसने दिया था कि जो जिराफ है उसकी आगे के पैर थोड़े लंबे हो गए हैं एंड ये सारी चीजें बेटा, जैसे कि पेल्विक गर्डल होती है, अ, पाइथन में, बोआ में, इन सारी चीजें में, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता देता हूँ बेटा कि, अ, आज की डेट में भी there are shark which are blind. आपको मैं बताता हूँ, बहुत नीचे साइड में जो सी का लेवल है जहाँ पे सूरज की किरणें भी नहीं पहुँचती, ऐसे animals को बेला-, बोला जाता है बेटा बेंथिक animals. मैंने आपको बताया था ये, इनको बेंथोस बोला जाता है। सम ऑफ द डिस्कवरीज ये बोलती है कि इस जगह पे ऐसी शार्क भी मिली है कि जो, अ, पूरी ब्लाइंड है, वो सिर्फ सेंस कर सकती है आवाज को और अपने शिकार को पकड़ती है, ठीक है। तो अगर, अ, जिस चीज की जरूरत ही नहीं, अगर कोई अपन, अ, जिस चीज का यूज ही नहीं करेंगे तो उस हिसाब से वो विलुप्त होता चला जाएगा, इस तरह से बोला गया है, ठीक है बेटा। अब इसके बाद जो आपका फेवरेट है that is germ plasm theory. मैंने आपको बताया ना बेटा जर्म प्लाज्म थ्योरी, इसको देने वाले साइंटिस्ट थे डॉक्टर ऑगस्ट विजमैन। इन्होंने क्या बोला कि मैंने माइस के पूंछ को कट किया था 21 जनरेशन तक एंड फिर भी 20 जनरेशन लिखा है यहाँ पे, 22 जनरेशन है वैसे, ठीक है। तो cut the tails of the mice and each generation में उसको नॉर्मल माइस मिला था। वेरी क्लियर बेटा। तो कहीं ना कहीं ये ये बताने की कोशिश कर रहा था कि जो लैमार्क बोलता है कि इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स होता है वो गलत है, ठीक है, गलत नहीं है, 50% सही है, अनलेस एंड अनटिल उसके जर्म प्लास्ट सेल्स पे उसने इफेक्ट नहीं किया है तो वो इनहेरिटेड नहीं हो सकता है, ठीक है। मैंने आपको शायद एक इस प-, वो उस टाइम पढ़ाते हुए मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिया था बेटा कि मेरे कॉलेज के इसमें, अम, एक हमारा जो रेडियोलॉजिस्ट था वो विदाउट लीड एप्रन एंड ये सारी चीज़ें सीधा जाके एक्सरे निकाल लेता था, तो his testicle region and his pelvic region was highly expose to X-rays, and इसकी वजह से क्या हो गया था कि जो उसका आने वाला बच्चा हुआ था ना उसको इमीडिएटली कैंसर हो गया था, एट्थ मंथ में उसको कैंसर डिटेक्ट हुआ था। सो कहीं ना कहीं आप ऐसे बोल सकते हो कि उसके जो जीन्स थे या उसके जो स्पर्म थे उनमें ऑलरेडी Mutation हो गया था, एंड ऐसे म्यूटेटेड स्पर्म ने अगर फर्टिलाइज किया है तो 110% चांसेस है कि आने वाले बच्चे में प्रॉब्लम होगी ही होगी। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। चलिए, तो इसलिए इसने क्या बोला था, इसने बोला था जर्माइनल सिलेक्शन या जर्म प्लास्ट थ्योरी बोला था, थियरी ऑफ जर्म प्लास्ट या जर्माइनल सिलेक्शन। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए यही बात बोल रहा है, इसको कंटिन्यू भी कर लेते हैं, नियो Lamarkism तक पढ़ लेते हैं बेटा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ लीजिए, ठीक है। तो ये अपना कैसे Lamarkism खत्म हो जाता है। और ये जो नियो Lamarkism है ना, ये सबसे मॉडर्न है, इसकी सारी चीजें इंक्लूड की गई थी बेटा लेटेस्ट थ्योरी में, ठीक है। तो यहाँ से पढ़िए जरूर, ठीक है। यस, वेरी इंपॉर्टेंट चीज, ये देखिए बेटा दो चीज यहाँ पे बोली गई है, सोमैटिक सेल्स। सोमैटिक सेल्स मतलब फॉर एग्जांपल ये विनीत है, विनीत आया क्या रे बाबा, विनीत आया क्या? नहीं आया, ठीक है। देखिए विनीत है ये, विनीत के पूरे बॉडी के सेल्स जो है, जैसे इसके हाथ के सेल्स है, ये सोमैटिक सेल्स है। सोमैटिक सेल्स मतलब टू एन, इतना तो आपको पता होगा बेटा, ठीक है। एंड जर्म प्लास्ट जो सेल्स होते हैं, जो सेक्स क्रोमोसोम वाले सेल्स होते हैं, या, अ, आप ऐसे बोल सकते हो स्पर्म है या ओवम है, वो होते हैं एन। ये जो सोमैटिक सेल्स होते हैं ये होते हैं 46 एंड ये जो होते हैं बेटा ये होते हैं 23, ये आपको बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। तो except for the sex cells all the other cells are somatic cells. And ये जो होते हैं बेटा, ये जो सोमैटिक सेल्स है, ये कोई भी रोल प्ले नहीं करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, या इनहेरिटेड नहीं होते। इनहेरिटेड होने वाले सेल्स कौन से हैं? इनहेरिटेड होने वाले सेल्स है germ blast cells. Very clear बेटा। तो उसमें इफेक्ट आया तो ही चेंज आएगा, ठीक है। पढ़िए इसके आगे का, ये पढ़िए।
ठीक, हम्म, एक सेकंड रुकिए, ठीक है। देखिए अगर आपको इसके और एग्जाम्पल देखना है तो मैंने आपको देखिए यहाँ पे सरकमसीजन लिखा है। सरकमसीजन मतलब मैंने बताया था ना बेटा, खतना, जो पेनिस होता है उसकी फोर स्किन को निकाल देना, इसको अपन बोलते हैं सरकमसीजन। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी मदर है उसके नाक में ऑलरेडी छेद है, ठीक है, तो जब बच्ची उसकी पैदा हो रही है तो आने वाली बच्ची में भी तो नाक में छेद रहना चाहिए ना, लेकिन ये नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद जो चाइनीज गर्ल्स होती है वो हमेशा अपने पैरों में छोटी-छोटी सी, अ, ये पहनती है बेटा, सैंडल्स पहनती है, ताकि उसके पैर जो है ना और छोटे हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि जो आने वाले बच्चे हैं उसके भी पैर थोड़े से लंबे ही रहते हैं। वेरी क्लियर, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद, अ, जो बात बोली है, ठीक है, the changes that occur in non reproductive cells और somatic cells are not transmitted, only the changes that occur in reproductive cells, वही चेंज कर सकता है आने वाले बच्चे को। वेरी क्लियर, ठीक है। नियो Lamarkism पढ़िए बेटा, फिर अपन लेमार्क खत्म कर चुके हैं, ठीक है, बोलिए। हम्म। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं आप ऐसे बोल सकते हो कि थोड़ा हार्मोनल, अ, बहुत सारे इसके जो साइंटिस्ट। ठीक है, देखिए बेटा, तो अपने को पता है कि एच एम एस बीगल उसकी शिप का नाम था, ठीक है। इसकी जो जर्नी थी, बेटा म्यूट कर लीजिए दो मिनट के लिए, ठीक है। देखिए इसकी जो जर्नी थी एक्चुअली एच एम एस बीगल की मैं आपको पूरी कहानी बता चुका हूँ। रॉबर्ट फिट्जरॉय कौन था, फिर उसके बाद जो उसके जो प्रोफेसर थे, इनके बारे में सब कुछ बता चुका हूँ बेटा, ठीक है। तो कैसे तो भी उसको एंट्री मिली थी एंड इसकी वजह से वो फेमस हो गया था पूरा का पूरा शिप। इसकी, अ, जो रवाना डेट थी ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर 1831 थी।
इस डेट को एच एम एस बीगल ने इंग्लैंड को छोड़ा था एंड छह साल के बाद 1836 में वो लौट आया था वापस, ठीक है बेटा। इसके बाद ये पूरा पाँच साल का सफर था। इसके बाद बहुत सारी जो चीजें थी इससे वो इन्फ्लुएंस हुआ था, क्योंकि वो अलग-अलग लैंड, लैंड पे गया था एंड वहाँ का फ्लोरा एंड फौना देखा था एंड उसने बहुत सारे कंक्लूजन निकाला था कि ऐसा हुआ होगा वैसा होगा। Evolution के जो सबसे बेस्ट तर्क थे, जो उसने रीजन दिया था इन सारी चीजों के, आज तक कोई साइंटिस्ट नहीं दे पाया था। अगर आप बोलेंगे ना, आ, एक रियल इंसिडेंट मैं आपको बता देता हूँ इस वक्त, आ, कि जस्ट ये जो चैप्टर था, मैं जस्ट पढ़ा के निकला था एक क्लास में से and <laughs> there were so many people, other lecturers also कि जो भगवान में बहुत ज्यादा मानते थे एंड ये सारी चीजें। तो डार्विन ये बोलता था कि हमारे जो पूर्वज है वो बंदर हुआ करते थे, कहीं ना कहीं evolution उनसे हुआ है। लेकिन there are so many people, जैसे फादर सुआरेस थे, ये बोलते थे कि माइथोलॉजी है। आ, आपको पता है कि इस दुनिया में जितने भी आ, अपन जो बने हुए हैं वो भगवान ने बनाया है, माइथोलॉजिकल, बट साइंटिफिक एविडेंसेस जो है वो सिर्फ डार्विन दे पाया था इस टाइम पे। तो there are so many people जो इसको आज के डेट में भी अपोज करते हैं, ठीक है। लेकिन इसके तर्क को कोई जवाब नहीं है आज के डेट में। जो उसने इवोल्यूशनरी बायोलॉजी बताया था या ब्रेन का साइज जो बताया था, ये सारी जो चीजें हैं ये आज की डेट में भी उतनी ही वैलिड है, ठीक है। एंड वो किन लोगों से इन्फ्लुएंस हुआ था, वो तीन लोग थे बेटा, मैंने आपको बताया था, ये mcq भी आया था, लेले, ठीक है, मैंने आपको बताया था चार्ल्स लेले, उसके बाद थॉमस मैल्थस एंड उसके बाद अल्फ्रेड वेलेस, ठीक है। ये जो तीन लोग थे, इन तीन लोगों ने डार्विन, जो डार्विन था इसको बहुत इन्फ्लुएंस किया था एंड इसने जो अपने बुक में लिखा था इन तीनों के, अ, थोड़े-थोड़े पॉइंट्स को कलेक्ट किया एंड फिर अपनी बुक लिखी थी। एंड उसकी बुक का नाम क्या था बेटा, evolution of the new species, इस तरह की, मतलब उसकी बुक का नाम था बेटा ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, ठीक है, ठीक है, ओरिजिन ऑफ स्पीशीज था, ठीक है। तो इतना अपन याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ से पढ़ लीजिए बेटा थोड़ा सा, जो भी है, आगे पढ़, मेरे को भी नहीं आएगा, आगे पढ़ ले, मेरे को भी नहीं आएगा।
वेलेस, ठीक है बेटा। तो आपको पता है कि जो तीन साइंटिस्ट थे इन लोगों के काम से वो बड़ा इन्फ्लुएंस हुआ था एंड इन में से कुछ के साथ तो उन्होंने बहुत सारा काम भी किया था, जैसे अल्फ्रेड वेलेस के साथ फ्यूचर में उन्होंने बहुत सारे काम भी किए थे, ठीक है बेटा। चलिए the main points of essay of Thomas Malthus, ये भी पढ़ लीजिए बेटा। ठीक है, तो इसकी जो बुक का नाम था बेटा ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, इसने ऐसा नहीं कि ये इकलौती एक बुक लिखी है, इसके अलावा भी इसने बहुत सारी बुक्स लिखी हुई है, ठीक है। इसका नाम एक्चुअली यहाँ पे भी नहीं मिलेगा बेटा आपको, एक बार मैं आपको जरूर एक mcq बता दूँगा कि वहाँ पे लिखा हुआ है कि कितनी सारी उसने बुक्स लिखी है। इसमें से इसकी जो सबसे फेमस बुक है वो है origin of species by natural selection, ठीक है बेटा। तो अपने को पता है डार्विन के बारे में सारी चीजें, ठीक है। The theory of natural selection, अच्छा सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट किसने दिया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया था, ठीक है। चलिए यहाँ से मैं थोड़ा पढ़ लेता हूँ बेटा। चलिए, तो Darwinism theory of natural selection, Darwinism is the term coined by explained by Da-, Charles Darwin for the origin of species by natural selection. Darwinism does not exactly mean what evolution is, but it explains how evolution might have occurred in nature. मतलब कैसे evolution हुआ होगा। इसने वहाँ पे जाके देखा गैलापागोस आइलैंड पे, तो एक ओरिजिनल सीड ईटिंग इंसेक्ट जो, अ, सीड ईटिंग बर्ड था, उससे तेरह अलग-अलग स्पीशीज मिली थी। वहाँ के लोकल लोगों से बात किया होगा उसने, तो यहाँ पे तो एक ओरिजिनल स्पीशीज ये रही होगी, लेकिन इसके बाद अलग-अलग स्पीशीज रही होगी। तो इस तरह का उसका ऑब्जर्वेशन पाया गया। उसने देखा कि यार यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट अवेलेबल है, तो ये तो सेम है, देखिए पूरा बॉडी का स्ट्रक्चर एक जैसा ही होगा उस स्पीशीज का, एक ही तरह की है। जैसे आप ऐसे बोल सकते हैं ना।
कि आप कौवे को किसी और बीक उसकी मॉडिफाई हो जाए, लेकिन कौवे को आप पहचान सकते हो कि यार ये कौवा है करके, ठीक है। उसी तरह जो डार्विन की फिंचेस थी उसकी पूरी बॉडी एक जैसी ही रही होगी, बस उसका चेहरा और उसकी जो बीक है वो चेंज हो रही है, इतना तो इजीली आइडेंटिफाई किया जा सकता है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो इस तरह से उसने बहुत सारी थियरीज दी एंड उसकी सबसे फेमस जो थी that is origin of species, ठीक है। इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट mcq है बेटा, branching descent and natural selection are the two key concept of Darwin theory. देखिए क्या बोल रहा है, ब्रांचिंग डिसेंट मैंने आपको पहले ही बताया है, एक स्पीशीज है ओरिजिनल, इसके दो बच्चे हैं, ये थोड़ा वीक है लेकिन ये बड़ा जबरदस्त है, इसके ये ज्यादा रिप्रोड्यूस करेगा। इसके भी दो बच्चे हैं, ये फिर से थोड़ा वीक है, ये थोड़ा ज्यादा सर्वाइवल इंस्टिंक्ट वाला है, फिर इसके दो बच्चे हैं, फिर इसका ये वाला जो है थोड़ा वीक है, ये ज्यादा सर्वाइवल वाला है, इसके दो बच्चे होंगे। इस तरह से जो अपने आने वाले बच्चे हैं वो हर बार कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन के साथ है, अपने से ज्यादा चालाक और अपने से ज्यादा स्मार्ट पैदा होते जाएँगे एंड वो एक बेहतर पीढ़ी को जन्म देते रहेंगे, ठीक है। जैसे अगर आप बोल रहे हैं कि पहले ओरिजिनली अपना जो व-, वंशज रहा होगा वो एप रहा होगा, ठीक है, एप से फिर अपन ने अलग-अलग ब्रांचिंग डिसेंट होते गया एंड फाइनली आप ऐसे बोल सकते हो कि सबसे जो एडवांस वाला जो है बेटा वो है होमोसेपियंस। इसमें बहुत सारे अलग भी रहे होंगे, हो सकता है कि ये निएंडरथल रहा होगा, इसने भी अपनी प्रजाति कुछ दी होगी, लेकिन इसमें से, अ, फिर जो होमो हैबिलियस निकला होगा, फिर होमो इरेक्टस निकला होगा एंड वहाँ से फिर होमो सेपियन निकला होगा। इसके भी और ब्रांचिंग रहे होंगे, लेकिन जो सबसे बेस्ट वाला है वो अभी तक सरवाइव कर रहा है। तो डिसेंट विद मॉडिफिकेशन या branching descent and natural selection, these are the two key concept of Darwin, है ना, ठीक है। तो ये अपने को पता है। ओके, चलिए बेटा, इसके बाद क्या बोल रहा है, ओवर प्रोडक्शन। तो मैंने आपको पहले ही बताया था बेटा कि डार्विन ने जब स्पीशीज को बोला था या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की बात की थी, तब उसने सिर्फ एक बात बोला था, भैया जो ज्यादा रिप्रोड्यूस करेगा उसकी प्रजाति आगे बढ़ेगी, जो ज्यादा रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगा वो पैरिश हो जाएगा, वैनिश हो जाएगा। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। तो एक निशिका आ गई है शायद, तो Nishika please read this for me. आई है क्या निशिका? हाँ पढ़ो बेटा। यस, ओवर प्रोडक्शन से बेटा, हाँ फर्स्ट।
ठीक है बेटा, देखिए अब मैं आपको एक थोड़ा सा एक चैप्टर आने वाला है ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, जो चैप्टर नंबर है थर्टीन, ठीक है। ये बॉटनी में आता है बेटा, लेकिन इसका कंसेप्ट यहाँ पे भी है, ठीक है, इसका कंसेप्ट यहाँ पे भी है। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या बोला गया है कि अगर किसी ऑर्गेनिज्म को अनलिमिटेड सोर्स ऑफ फूड दिया जाए, अनलिमिटेड चीज ऑफ वाटर दिया जाए, हर चीज दे दी जाए, हर फैसिलिटी दे दी जाए, तो उसका पॉपुलेशन तो अन मतलब बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगा। उसका जो पॉपुलेशन कर्व है वो जे शेप में चला जाएगा। जे शेप मतलब बहुत ही बढ़ता चले जाएगा। This is called J shape curve. ये ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन चैप्टर में आएगा बेटा, ठीक है। अब लेकिन आइडियली आपको पता है बेटा कि कोई हिरन है, हिरन को हमेशा एक डर लगा रहता है कि उसको कोई शेर खा जाएगा, उसको कोई चीता खा जाएगा। अगर वो पानी पीने गई या कुछ भी जो कॉमन रिसोर्सेज है उनके पास, जैसे कि जैसे कि पानी है, जैसे फूड है, इन सारी चीजें वो करने जाएगी एंड उसके पीछे चीता पड़ जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं इसको जान का खतरा तो है, इसको खाना भी खाना है, इसको पानी भी पीना है, इसको खुद को बचा के भी रखना है। मतलब ऐसा जे शेप कर्व होना ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि सिचुएशंस आर नेवर आइडियल. हमेशा कोई ना कोई मेरे पीछे प्रीडेटर पड़ा हुआ है, जब मैं खाना खाने जा रहा हूँ, जब मैं पानी पीने जा रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं इनकी पॉपुलेशन बढ़ती तो है, लेकिन एक टाइम के बाद इनको स्टेशनरी हो जाना एंड उसके बाद डिक्लाइन हो जाना ये एक्चुअली नॉर्मल है। ये जो मैंने आपको बताया ना बेटा ग्रीन वाला, ये हाइपोथेटिकल है। जे शेप कर्व कभी भी नहीं हो सकता है किसी भी ऑर्गेनिज्म की पॉपुलेशन में। क्यों? क्योंकि बहुत सारे रिसोर्सेज है जो रिस्ट्रिक्ट होते हैं बेटा, एंड इनके पीछे डेंजर भी बहुत ज्यादा होता है, एंड जिसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो इनकी पॉपुलेशन एक टाइम तक बढ़ेगी एंड इसके बाद कांस्टेंट या फिर डिक्लाइन भी हो सकती है depending upon the environmental situations. Very clear, ठीक है बेटा, तो समझ में आ रहा है आप सभी को। तो यही चीज यहाँ पे बोली गई है कि कंसिस्टेंसी, अच्छा और ये जरूरी भी है, ecological balance of the इकोसिस्टम है ना, ये जो सेकेंडरी, टर्शियरी एंड क्वाटरनरी जो कंज्यूमर्स होते हैं, इसके हिसाब से बहुत ज्यादा जरूरी है। आप इमेजिन कीजिए, ये है हर्ब एंड श्रब, अब इसको खा रहा है एक हिरन, ठीक है, ये हिरन है, ठीक है, ये हिरन है, ठीक है, इसको खा रहा है बेटा एक आ, क्या खा रहा है, इसको फॉक्स खा रहा है। चलो यार मैं डायग्राम नहीं बनाता, ठीक है। एक हर्ब है, ठीक है, हर्ब को खान कौन खा रहा है बेटा, डियर खाता है। डियर को कौन खाता है, एक फॉक्स वगैरह खा लेता है, ठीक है। फॉक्स को भी आप ऐसे बोल सकते हो, उम, जो आपका बड़ा लायन है वो कभी-कभी फॉक्स वगैरह का या एलिगेटर का भी शिकार कर लेता है। लायन को कौन खाता है, लायन को आपको पता है बेटा पैरासाइट या छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स खाते हैं। वेरी क्लियर। तो ये एक फूड चेन है। अब आप ऐसे इमेजिन कीजिए कि किसी दिन ये हो गया कि इस पूरे जंगल में से लायन ही गायब हो गया, तो अब तो आप बोलेंगे कि सारा का सारा जो खाना है वो डियर एंड फॉक्स खा लेगा। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो इनकी पॉपुलेशन तो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। अब ये फॉक्स बहुत ज्यादा इसको खाना मिल रहा है ना, तो इसकी वजह से पता है क्या, ये डियर बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। वेरी क्लियर, क्योंकि इसको कंट्रोल करने वाला जो लायन था वो मर चुका है। वेरी क्लियर। अब डियर कम होते जाएगी तो हर्ब्स भी बढ़ते जाएँगे, ठीक है, और धीरे-धीरे हर्ब्स एंड फॉक्स ही बचेंगे, फ्यूचर में डियर बचेंगी नहीं क्योंकि इसका प्रीडेटर की संख्या बढ़ चुकी है। वेरी क्लियर। सो इसी तरह कभी आपने देखा होगा बेटा कि छोटे-छोटे जो इंसेक्ट होते हैं, इंसेक्ट होते हैं एंड वो जो होते हैं उनको अपनी क्या, कौन खा लेती है, छिपकली खा लेती है, ठीक है, छिपकली खा लेती है। छिपकली को कौन खाता है, कैट खा लेती है, ठीक है। अब ऐसा हुआ कि, अ, कैट ने पूरी की पूरी छिपकलियों को खा ली है। फॉर एग्जाम्पल छिपकलियाँ पूरी खत्म हो चुकी है। अब आप जैसे ही ट्यूबलाइट ऑन करेंगे ना, इतने सारे आप ऐसे बोल सकते हो इंसेक्ट, अ, लाइट चालू करते वक्त आपके बल्ब के आसपास चढ़ जाएँगे। तो ये कहीं ना कहीं इकोसिस्टम है, ये हर तरह से बैलेंस है। आपको रिवर्ट पॉपेट हाइपोथेसिस पढ़ सुना है क्या आपने? रिवर्ट पॉपेट हाइपोथेसिस किसी ने सुना है क्या, रिवर्ट पॉपेट हाइपोथेसिस? ठीक है, मैं आपको एक बॉटनी का फिर से एक थोड़ा सा कंसेप्ट बता देता हूँ बेटा। इतना याद रखिए कि इकोसिस्टम है ना, ये पूरा इकोसिस्टम है, ये हर्ब्स है, ये उसके बाद डियर है, डियर को लायन खाता है, लायन मरने के बाद उसको डिकम्पोज करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ये सिस्टम बहुत जबरदस्त है। इसमें से जैसे मैं बोल रहा हूँ कि कोई एक भी कम होते चला गया या कोई एक बढ़ता चला गया, ये पूरे इकोसिस्टम के लिए खतरनाक होता है। कैसे? जैसे आप इमेजिन कीजिए कि आप प्लेन में हैं, ठीक है, एक प्लेन में है एंड प्लेन में आप बैठे हुए हैं एंड धीरे-धीरे करके आप प्लेन का हर एक स्क्रू निकालते जा रहे हैं, जिसके एल्यूमिनियम की उसकी बॉडी है उसमें से एक-एक स्क्रू निकालते जा रहे हैं एक-एक करके। तो उस तरह से थोड़ी देर के बाद पता है क्या, ये पूरा का पूरा प्लेन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे ये जो है ना डियर, ये एक स्क्रू है, एक लायन एक स्क्रू है, ये हर्ब्स एंड श्रब एक स्क्रू है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक स्क्रू है। इनमें से धीरे-धीरे करके अगर एक निकाल दिया जाए ना तो ऑटोमेटिकली बाकी भी सारे ढीले होते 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 गिर जाएँगे। तो ये इसको बोलते हैं रिवर्ट पॉपेट हाइपोथेसिस बेटा। तो ये जो डिपेंडेंसी है एक ऑर्गेनिज्म की दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड अगर ऐसा नहीं रहा, इनमें से कोई भी एक बढ़ गया या कम हो गया, तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम कोलैप्स हो जाएगा, जिस तरह से एक प्लेन कोलैप्स हो जाएगा। वेरी क्लियर बेटा, ये एक नई चीज मैंने आपको बताया है, लेकिन इसको अपन याद रखेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद आता है भैया स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। देखिए कितनी इजी चीज है यार, intraspecific, interspecific and struggle with environment. मैंने आपको बताया था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस मतलब इंट्रास्पेसिफिक मतलब मैंने फॉर एग्जांपल दो आ, किसकी लड़ाई कर ली, दो जो लोमड़ी है वो एक हिरन के लिए लड़ाई कर रहे हैं। इंट्रास्पेसिफिक मतलब दो एक ही स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म इंट्रा एक हिरन के लिए लड़ाई कर रहे हैं। इंटरस्पेसिफिक मतलब आपने सुना होगा ना, इंटर कॉलेज कंपटीशन, दो कॉलेज के बीच में कंपटीशन। इंट्रा कॉलेज कंपटीशन मतलब एक ही कॉलेज के दो बच्चों के बीच में कंपटीशन। तो ये हो गया भैया दो वुल्फ एक हिरन के लिए लड़ाई कर रहे हैं, ठीक है। ये क्या हो गया इंटरस्पेसिफिक, यहाँ पे एक लायन एंड एक वुल्फ लड़ाई कर रहे हैं एक डियर के लिए, ठीक है बेटा। एंड स्ट्रगल विथ एनवायरनमेंट आपको पता है कि बहुत सारे अर्थक्वेक आ सकता है या शॉर्टेज ऑफ फूड हो सकता है या कोई भी चीजें हो सकती है जिसकी वजह से animals को उनको झेलना पड़ता है एंड उनको सर्वाइव करना पड़ता है। जैसे मैं बोलूँ उस टाइम पे अगर जाइगेंटिक रेप्टाइल्स है मतलब डायनासोर्स थे, वो डायनासोर्स एक एनवायरमेंटल चेंज को सह नहीं पाए एंड जिसकी वजह से आज की डेट में वो अपने घर के दीवालों पे दिखाई दे रहे हैं। आपको जो घर पे जो लिजार्ड वगैरह है ना, जो रेप्टाइल है बेटा, वो एक्चुअली डायनासोर्स के ही डिसेंडेंट है। एक टाइम देखिए, ये समय का खेल इतना खतरनाक है ना, एक टाइम पे ऐसा था कि ये जो बड़े से डायनासोर थे, ये बड़े से डायनासोर थे, इनके पैरों जितने अपन थे, आपको याद है ना मैंने आपको बताया था, श्रू लाइक साइज था एक मैमल का, ठीक है, इनके पैरों जितने भी नहीं थे अपन। एंड आज की डेट में आपको पता है बेटा कि अपन इतने बड़े हो चुके हैं एंड इसके बावजूद ये जो है animals एंड Mutation की वजह से वो अपना कलर चेंज कर लेता है एंड उसको सर्वाइवल एडवांटेज मिल जाता है, है ना, वेरी क्लियर। इसके बाद आता है बेटा आपकी बात आती है natural selection की। Who gave the term survival of the fittest? It was given by Herbert Spencer, ठीक है। इसको फिर मॉडिफाई किया था डार्विन ने एंड अपनी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज में बता दिया था, ठीक है। तो एक बार इसको भी अपन पढ़ लेते हैं बेटा, एक एक चीज अपन इसको रीड आउट करेंगे। देखिए ट्वेल्थ क्लास में अपना सिलेबस बहुत ही छोटा है, मैं आपको बता देता हूँ। चैप्टर नंबर फोर एंड जो होता है human reproduction three and four and वो सारी चीजें हो गई बेटा, ठीक है। तो वो हो जाएगी, आपकी टेंशन मत ले। इसके बाद होता है चैप्टर नंबर सेवन जो evolution है, अपन फुल डिटेल में कर रहे हैं। अगर चैप्टर नंबर एट चाहिए तो मैं आपको फिर से बता दूँगा, ह्यूमन हेल्थ एंड disease है बेटा। अगर आप यूट्यूब चैनल पे भी देखेंगे ना तो उसका पूरा ए टू जेड है, उसको पढ़ने के बाद आप 95% परसेंट ऑफ द mcq कर सकते हैं किसी भी बुक के, ठीक है बेटा। एंड उसके बाद बचा है बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी बचा एंड बायोटेक्नोलॉजी बचा है उसके बाद, बाकी कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है। तो बहुत ही लिमिटेड चैप्टर होता है बेटा ट्वेल्थ में जू के लिए, ठीक है। तो अपन फुल डिटेल में लेंगे एक एक चीज। इवन अगर आपको चाहिए बेटा तो इसके बाद अपन ना शीट का एक एक mcq नेक्स्ट क्लास में अपन कर लेंगे, अगर ह्यूमन evolution अगर कंप्लीट हो जाएगा अपना तो, ठीक है। चलिए तो ये आई है क्या रे बाबा, निशिका को आई है क्या? निशिका आर यू देयर? हाँ बेटा, ये natural selection पढ़ लो, ठीक है। हम्म। ठीक है, देखिए सबसे पहली बात है, अब एक थोड़ा एग्जांपल मैं चेंज करता हूँ बेटा। जैसे मैं हर बार बोलता हूँ ना कि एक ऑर्गेनिज्म में एक हफ्ते में एक बार रिप्रोड्यूस करता है, एक एक साल में रिप्रोड्यूस करता है, जो एक हफ्ते में रिप्रोड्यूस कर रहा है वो ज्यादा ऑफस्प्रिंग ले करेगा। अब इस तरह से देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये एक छोटा सा पेड़ है और ये दूसरा पेड़ है, ठीक है। ये जो है, ये वाला जो पेड़ है ये बहुत ज्यादा सीड प्रोड्यूस करता है, मतलब कहीं ना कहीं ऑफस्प्रिंग बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करता है। ये जो ये जो ट्री है बेटा ये लेस सीड प्रोड्यूस करता है। ऑब्वियस सी बात है, ये अपने जनरेशन को आगे इतना बढ़ा नहीं पाएगा, जबकि ये बहुत अच्छे से बढ़ा पाएगा, क्योंकि ये बहुत ज्यादा ऑफस्प्रिंग ले करता है। जब भी डार्विन बोलेगा कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट या फिर natural selection होगा, ये सबसे पहले उसने बोला था कि उसकी रिप्रोडक्शन की पावर क्या है। अगर उसकी रिप्रोडक्शन की पावर ज्यादा है तो वो ज्यादा ऑफस्प्रिंग ले करेगा एंड उसके नेचर से सिलेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले प्रोसेस पूछी जाती है कभी-कभी कि सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले होगा उसका ओवर प्रोडक्शन की ताकत, फिर बढ़ेगा उसका पॉपुलेशन, पॉपुलेशन बढ़ेगा तो फिर नेचर उसको सिलेक्ट कर लेगा। वेरी क्लियर। तो इस तरह से सीक्वेंस रहेगा बेटा इसका, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया भैया natural selection वाली बात, ठीक है। ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, इसको भी पढ़ लीजिए बेटा, ठीक है। ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, निशिका कोई घास काटने की मशीन चला रहा है क्या बेटा पीछे? अच्छा, आ, एक काम करो, तुम मत पढ़ो बेटा फिर, ठीक। आ, कोई और है क्या बेटा? आस्था है क्या वहाँ पे? आस्था तुम बैठो बेटा, क्या वो डिस्टर्ब कर रही है सबको साउंड ना? आस्था पढ़ो, स्टार्टिंग से पढ़ ले बहन, ओरिजिन ऑफ स्पीशीज से पढ़ लो, ठीक है। हम्म। ठीक है बेटा, देखिए यहाँ पे क्या बोलने की कोशिश की है कि ओरिजिन जो होता है स्पीशीज का वो डिपेंड करता है कि कैसे वो एनवायरनमेंट को अडेप्ट हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बोला ना, टिक जो है वो टिक जो है वो ग्रीन कलर की हो गई है, ठीक है, धीरे धीरे अब वो ऑफस्प्रिंग पैदा करेगी तो वो सारे के सारे ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हुआ है ये धीरे धीरे उसके अंदर चेंजेस आते गए हैं। देखिए कभी भी ये याद रखेंगे, जो डार्विन बोलता था ना वो ह्यूगो डिवारिस के अपोजिट बोलता था, लेकिन एक्चुअली दोनों भी सही है। डार्विन क्या बोलता था कि ग्रेजुअल चेंज होता है, ग्रेजुअल धीरे धीरे डायरेक्शनल चेंज होता है, तब जाके ऑर्गेनिज्म बढ़ता है, ठीक है। उसने ये भी बोला कि ब्रेन का साइज पहले छोटा था फिर बड़ा च-, होते गया, इस तरह से ग्रेजुअली चेंजेस आते गए। लेकिन जो ह्यूगो डिवारिस है वो क्या बोलता है कि सिंगल स्टेप लार्ज Mutation होता है एंड अचानक से चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है। तो ड-, ये दोनों भी एक्चुअली सही है, अगर दोनों को इंडिविजुअली देखा जाए ना तो जो evolution है वो दोनों तरह से काम करता है। हो सकता है वो सिंगल स्टेप लार्ज Mutation में भी हो जाए या फिर धीरे-धीरे चेंजेस से भी हो सकता है, ठीक है बेटा। इसके बाद का मैं ही पढ़ देता हूँ, ठीक है। Objective of Darwinism, Darwinism is considered to be the best, uh, explanation of biological events, organic evolution, ठीक है। Yet some objectives are leveled against Darwin, Darwin's के natural selection, ठीक है। Natural selection stressed upon the small functional variation, but these are mostly non-heritable. Thus, Darwin did not distinguish between heritable and non-heritable variation, ठीक है। तो वो इतने अच्छे से ये चीजों को नहीं, अ, डिस्क्राइब कर पाया कि कौन सी हेरिडिटी से आ रहा है, कौन सा नॉन हेरिडिटी वेरिएशन है करके, ठीक है। इसके बाद का पढ़ो बेटा, निश-, अ, आस्था पढ़ो इसमें, he said he also did not, वहाँ से पढ़ो। ठीक है बेटा, ये देखिए, ये इकलौती एक थ्योरी है जो मैं बोलूँगा कि डार्विन ने गलत बोला। डार्विन ने 99% जितनी भी थियरीज थी सब सही बोला, लेकिन ये जो थ्योरी थी ये उसने गलत बोल दिया। देखिए क्या बोला है इसने, इसने बोला है कि पैनजेनेसिस की एक थ्योरी दिया था। पैनजेनेसिस की थ्योरी मतलब क्या बोल रही है कि फॉर एग्जाम्पल कि दिस इज अ ह्यूमन, ठीक है, अपने को पता है कौन है, ये बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये एक ह्यूमन है, तो ये क्या बोल रहा है कि इसके जो सोमैटिक सेल्स है एंड जर्माइनल वेरिएशन है, मतलब ये क्या बोल रहा है कि इसके सोमैटिक सेल्स में से भी कुछ तो भी विड्रॉ होके इसका जर्माइनल या स्पर्म वाले एरिया में जाने वाला है एंड हेरिडिटी को प्रोड्यूस करने वाला है। ये बात उसने बोला थ्रू पैनजेनेसिस थ्योरी, मतलब उसके बॉडी के सोमैटिक सेल्स के कैरेक्टर्स भी आने वाले बच्चे में जाने वाले हैं, ऐसा उसने बोलने की कोशिश किया था, जो कि गलत है। और इसने ये बोला कि this is carried, carried out by the blood into the gametes, मतलब, अ, फॉर एग्जांपल ये एक ह्यूमन बीइंग है।
ठीक है बेटा, ये एक ह्यूमन बीइंग है, तो इसके, अ, ये सोमैटिक सेल्स है, ये सोमैटिक सेल्स की जो कैरेक्टर्स है ये ब्लड के थ्रू इसके जर्माइनल सेल्स में जाने वाले, मतलब उसके सेक्स ऑर्गन या इस वाले रीजन में जाएँगे एंड वहाँ से वो हेरिडेटरी हो जाएँगे। ये थियोरी सरासर गलत है क्योंकि बहुत सारे इसको अपोजिशन झेलना पड़ा था। इकलौती एक थियोरी जो डार्विन ने गलत दी थी वो पैनजेनेसिस की थियोरी थी, और ये थियोरी क्या बोलती है कि उसके सोमैटिक सेल्स में से भी कुछ तो भी हेरिडिटरी जाती है, ठीक है, तो ये गलत थियोरी है, ठीक है। तो पेंजिन और gemmule which are carried out, uh, by blood into the gamete, ठीक है, ये थियोरी गलत है बेटा, ओके, ठीक है। Theory of germ plasm reject the theory of pangenesis but not Darwinism, ठीक है। तो आपको पता है बेटा जर्म प्लास थ्योरी मैंने आपको बताया था, डॉक्टर ऑगस्ट विजमैन, याद है आपको डॉक्टर ऑगस्ट विजमैन जिसने 21 जनरेशन तक, अ, पूंछ को कट किया था माइस के, ठीक है। तो उसने बोला कि ये तो जर्म प्लास की थ्योरी, अपनी जो पैनजेनेसिस की थ्योरी है ये गलत है। हाँ, आपकी Darwinism की थ्योरी को हम मानते हैं कि स्मॉल ग्रेजुअल चेंजेस आए होंगे ये सारी चीजें, या फिर ह्यूमन बंदरों से इवॉल्व हुआ है, survival of the fittest, natural selection, ये सारी चीजें हम मानते हैं। लेकिन ये जो पैनजेनेसिस की आप थ्योरी बोल रहे हो ये गलत है, ये कोई नहीं मानने वाला है। वेरी क्लियर बेटा। तो एक थ्योरी जो है जो डार्विन से भी गलत हो गई थी, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ से पढ़ो बेटा। यस, ये बात नहीं एक्सप्लेन कर पाया वो कि आप सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट तो बोल रहे हो, लेकिन अराइवल ऑफ द फिटेस्ट कहाँ से, कहाँ से वो ऑर्गेनिज्म पैदा हुआ है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स थे कि जो एक साथ कोएग्जिस्ट करते हैं। जैसे मैं ह्यूमन evolution में भी बताऊँगा बेटा, बहुत बार बोला गया है कि ये जो मानव था ये नियंडरथल मानव था, उसके बाद ये जो था ये होमो हैबिलियस था, और ऐसे एविडेंसेस मिले हैं कि फॉर एग्जांपल, एग्जांपल बोल रहा हूँ बेटा कि मैं बोल रहा हूँ कि ये 2000 साल पुराना फॉसिल है, तो इसका भी फॉसिल जो है वो भी 2000 साल पुराना है। मतलब ये होमो हैबिलियस और ये जो होमो, अ, नियंडरथल है ये तो एक साथ रहते थे, इसमें से ये वाला कैसे आगे बढ़ गया या इसमें से होमोसेपियन कैसे बन गया, या कौन सा ऐसा, अ, होमोसेपियंस जो आज की डेट में, अ, सबसे इवॉल्व जाती है ये कैसे अराइव हुई, सर्वाइव फिटेस्ट वाली ऑर्गेनिज्म कैसे सबसे ऊपर आती है, ये कैसे अराइव हुई थी, इस थ्योरी को वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। तो ये, ये इतना इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बोलते हैं इसमें फोर्थ।
ठीक है, देखिए तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आ, कोई ऑर्गन डेवलप हो गया तो वो कैसे सर्वाइवल में काम करने वाला है, ये चीज डिपेंड करती है कि कैसे। जैसे अभी भी यहाँ पे एग्जांपल दिया है बेटा इलेक्ट्रिक रे। इलेक्ट्रिक रे मैंने आपको बताया था बेटा, ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करती है। शार्क भी इससे डरती है क्योंकि शार्क इस ये जो होती है इलेक्ट्रिक रे, ये शार्क को भी शॉक दे देती है। वेरी क्लियर। तो कहीं ना कहीं इनिशियल डेज में जब ये पैदा हुआ था, इसके पास इलेक्ट्रिक शॉक की पावर थी, तब उसको भी नहीं पता था कि यार ये मेरे लिए बहुत यूजफुल evolution होने वाला है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है, चलिए आगे बोलिए। हम्म। ठीक है, तो अब ऐसे भी ऑर्गन्स हो सकते हैं कि जो विलुप्त हो, होने की कगार। फॉर एग्जांपल एक स्पेशल पावर आ चुकी है किसी ऑर्गेनिज्म के पास कि उसके पास बारह सिंग है करके, लेकिन वो बारह सिंग होने की वजह से उसको सर्वाइवल एडवांटेज नहीं मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि जिराफ की गर्दन लंबी हो जाना, ये बड़े काम की चीज हुई है उसके साथ, उसके evolution में बड़ा आ, काम की मतलब महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है उसके सर्वाइवल में। बट बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे कि जैसे आयरिश डियर, इसमें कुछ evolution हो गए जो यूजफुल नहीं थे, इसकी वजह से वो एक्सटिंक्ट हो गई। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बोलिए। ठीक है बेटा, देखिए अब सबसे पहले micro evolution and macro evolution को देखते हैं। एक होता है माइक्रो, एक होता है मैक्रो evolution. ठीक है, तो माइक्रो evolution जो होता है ना बेटा, ये जेनेटिकल लेवल पे होता है, जीन लेवल पे होता है। एंड जो मैक्रो evolution होता है ये फिजिकल अपीयरेंस पे होता है। कैसे? फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ बेटा कि एक नॉर्थ अमेरिका है, एक साउथ अमेरिका है। नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका में एक ही तरह की बर्ड होता है, लेकिन जो नॉर्थ अमेरिका का बर्ड है वो आप ऐसा बोल सकते हो कि यहाँ पे ठंडी बहुत ज्यादा है, यहाँ पे मतलब <clears throat> जो टेम्परेचर है वो लो है, एंड टेम्परेचर लो होने की वजह से यहाँ पे पाई गई स्पीशीज जो है ना वो थोड़ी सी वाइट कलर की मिलती है।
ठीक है, एंड साइज जो है उसका थोड़ा बड़ा होता है बेटा। जबकि अगर आप साउथ अमेरिका में देखेंगे तो वही बर्ड मिलता है, लेकिन उसका जो कलर है वो ब्लैक होता है ड्यू टू हाई टेम्परेचर, ठीक है। मेलानिन मतलब मेलानिन पिगमेंटेशन नहीं, लेकिन ये सर्वाइवल, अ, का एक इंस्टिंक्ट होता है बेटा। एंड ये जो होता है इसका साइज भी थोड़ा स्मॉल होता है, वेरी क्लियर। तो एक ही तरह की बर्ड है जो नॉर्थ अमेरिका में एंड साउथ अमेरिका में मिलती है, लेकिन नॉर्थ अमेरिका में देखेंगे तो आपको थोड़ी लाइट एंड वाइट दिखाई देगी, अ, साउथ अमेरिका में वो थोड़ी ब्लैक में कन्वर्ट हो जाती है। वेरी क्लियर बेटा। तो ये जो है ये हो गया भैया, ये जो हो गया छोटा evolution हो गया, ये हो गया माइक्रो। इसके बाद मैक्रो evolution मतलब होता है बेटा कि, अ, उसके बहुत बड़े, अ, फिजिकल अपीयरेंस में चेंज आना। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये जिराफ की गर्दन है, ये बहुत बड़ा, अ, फिजिकल अपीयरेंस हो गया है कि इसकी जिराफ की गर्दन लंबी हो चुकी है, तो ये कहीं ना कहीं फिजिकल फॉर्म हो गया, तो ये मैक्रो evolution को शो करता है बेटा। वेरी क्लियर। तो इन सारी चीजों पे इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया है, ये बात बोला है उसने। इसने बोला है इसको स्पोर्ट्स ऑफ नेचर आप ऐसे बोल सकते हो, ऐसा इसने बोला है, ठीक है। चलिए, तो दो तरह के evolution होता है बेटा, एक होता है माइक्रो, एक होता है मैक्रो। माइक्रो में क्या होगा बेटा कि जेनेटिकल लेवल पे थोड़े से चेंजेस आ जाएँगे, जैसे स्किन कलर का चेंज हो जाना, ये सारी। मैक्रो evolution में मतलब बड़ी-बड़ी चीजें चेंज होगी, वेरी क्लियर, जैसे उसका फिजिकल अपीयर चेंज हो जाना, उसकी गर्दन का इलोंगेट हो जाना, वेरी क्लियर, ठीक है। देखिए ये, ये जो है ना, ये आपको mcq सॉल्व करते वक्त बहुत हेल्प करेगा, जो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ इस टाइम पे, ठीक है। चलिए इसके बाद, अ, कौन से पॉइंट पे थे बेटा, ये लास्ट वाला पॉइंट पढ़ लीजिए, सेवेंथ, ठीक है। And we are done with, um, Darwin. इसके बाद आपका चालू हो जाएगा बेटा ह्यूगो डेवारिस की थ्योरी, ठीक है। चलिए तो ये लास्ट पॉइंट पढ़िए। उसके पुराने फॉर्म या फिर उसका जो कनेक्टिंग लिंक है, ट्रांजिशनल फॉर्म जो दोनों को जोड़ता है, ऐसे फॉर्म्स अवेलेबल होना चाहिए, ऐसा वो बोल रहा है, ठीक है बेटा। चलिए तो इसके बाद स्टार्ट करते हैं आपका Mutation theory. Mutation theory आपको पता है जब भी नाम आएगा तो एक ही, अ, व्यक्ति का आपके सामने नाम आना चाहिए बेटा, ह्यूगो डेवारिस। और उसने काम किया था, मैंने आपको बताया था इवनिंग प्राइमरोज, या इसको ऑर्निथेरा लेमार्कियाना बोल सकते हैं आप, ठीक है। ऑर्निथेरा लेमार्कियाना पेड़ जो फ्लावरिंग प्लांट था उसका नाम था बेटा ये, ठीक है। ह्यूगो डेवरेस ने उसमें डायम्यूटेशन थ्योरी नाम की बुक भी लिखी थी, वेरी क्लियर, ठीक है। तो ये ऑलरेडी अपने को बहुत अच्छे से पता है, बट स्टिल एक बार इसको पूरा रीड आउट कर लेते हैं, ठीक है। तो, अ, आस्था प्लीज इसको रीड आउट करो बेटा।
ठीक है, एक सेकंड रुकिए। देखिए बेटा यहाँ पे एक जो चीज दी हुई है ना वो एनसीईआरटी को क्रॉस कर रही है, ठीक है। एनसीईआरटी में बोला गया है कि ये जो सॉल्टेशन होता है ना, सिंगल स्टेप लार्ज Mutation, इसको सॉल्टेशन बोलता है। 2018 नीट में ये क्वेश्चन आ चुका है कि सिंगल स्टेप लार्ज Mutation जो है उसको बोलते हैं साल्टेशन, एंड एनसीईआरटी बोलती है कि ये जो साल्टेशन है इसको देने वाले साइंटिस्ट थे ह्यूगो डिवारिस, ठीक है। बट स्टिल एक बार इसको क्रॉस चेक करेंगे, ठीक है। एंड साल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिंगल स्टेप लार्ज Mutation हो जाती है, ठीक है बेटा। इसके बाद बैटसन ने इसको डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन बोला एंड ह्यूगो डिवारिस ने भी इसको डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन बोला, ठीक है। देखिए यहाँ पे डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन मतलब देखिए डार्विन क्या बोलता है, डार्विन बोलता है कंटिन्यूअस एंड डायरेक्शनल, डार्विन बोलता है कंटिन्यूअस एंड डायरेक्शनल। जो ह्यूगो डिवारिस है वो बोलता है डिसकंटिन्यूअस एंड रैंडम, डायरेक्शनल नहीं रैंडम, ठीक है। तो रैंडम Mutation होते हैं, मतलब ऐसा बोल सकते हैं आप कि जैसे, अ, 10 टिक थी, 10 में से एक ही स्पीशीज की थी, लेकिन एक में कहीं ना कहीं एक रैंडम Mutation हो गया। इसके दादाजी स्प्रे मारने से, पेस्टिसाइड मारने से मर जा रहे थे, इसके पिताजी भी मर रहे थे, लेकिन इसमें ही कुछ एक ऐसी पावर आ गई है, इसमें एक Mutation आ गया है, रैंडमली आ गया है, डिसकंटिन्यूअस है, एंड जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर पा रहा है, ठीक है बेटा। डार्विन ने बोला कंटिन्यूअस एंड डायरेक्शनल, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, ठीक है। तो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग टाइप का वेरिएशन होता है, ठीक है बेटा, ये दोनों भी सही है, ठीक है। अब पढ़ते हैं बेटा साइलेंट फीचर ऑफ Mutation, ठीक है। अच्छा, इसकी बुक का नाम जरूर याद रखेंगे, डाई Mutation थ्योरी, 1901 में इसने पब्लिश किया था बेटा, ठीक है। Silent feature of mutation theory पढ़िए।
यस, ठीक है बेटा, तो अपने को समझ गया कि Mutation जो है वो एनी डायरेक्शन में ऑकर कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात है कि डार्विन बोलता था स्मॉल एंड डायरेक्शनल, ठीक है, ग्रेजुअल चेंजेस होते हैं, स्मॉल चेंजेस होता है। ये क्या बोलता है कि सडन बड़े चेंजेस होते हैं, ठीक है। तो ह्यूगो डेवरिस बोलता है सिंगल स्टेप लार्ज Mutation होता है, साल्टेशन होता है। तो साल्टेशन होना ये ह्यूगो डेवरिस ने दिया था। डार्विन बोलता है कि स्मॉल, छोटे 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 वेरिएशन होके एक बड़ा वेरिएशन होने वाला है। जैसे कि इनिशियल डेज में जो, अ, ब्रेन था बेटा, बेटा वो 350 था, फिर धीरे धीरे वो 450 हुआ, फिर 700 हुआ, फिर 1000 हुआ। आज की डेट में 1600 कैपेसिटी है। तो धीरे धीरे चेंज हुआ है ना ये, तो ये डार्विन बोलता है। लेकिन ह्यूगो डेवरिस बोलता है कि सिंगल स्टेप लार्ज Mutation हो सकता है एंड सडन चेंज आ सकता है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो सडन चेंज आ सकता है, ऐसा बोला है उसने, ठीक है। Mutation are heritable and establish new form of species. Heritable है, मैंने आपको बताया था कि ये जो टिक है ये बच गया था, अ, स्प्रे से, अब ये जब ऑफस्प्रिंग पैदा करेगा तो ये भी उस पेस्टिसाइड को रेजिस्टेंस रहेंगे ना। वेरी क्लियर बेटा। तो ये कहीं ना कहीं हेरिटेबल, अ, ऐसे कैरेक्टर्स को छोड़ता है जिसकी वजह से एक नई स्पीशीज, अ, जन्म ले सकती है। जैसे मैंने आपको बताया था बड़ी पॉपुलेशन थी, इसमें से रेड वाले थे एंड कुछ जो थे वो ग्रीन वाले थे, ठीक है। तो ग्रीन वाले फिर आगे जाके सरवाइव कर सकते हैं क्योंकि उनके अंदर Mutation आ सकता है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। चलिए इसको अपन ने Easter and Joshua Lederberg experiment को भी ये जस्टिफाई कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी एक ऐसे Mutation थे जो चुनौती वाले, अ, समय में उसको सरवाइव करने में हेल्प कर गए। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंस ऑफ Mutation थ्योरी ये बहुत ही छोटी थ्योरी है बेटा, कुछ भी दम नहीं है इसमें, ठीक है। और इसके बाद हार्डी विनबर्ग चालू होने वाला है, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लीजिए बेटा, इंपॉर्टेंस ऑफ Mutation evolution, ठीक है, रीड इट। ठीक है। देखिए अब <clears throat> ये इंपॉर्टेंट है बेटा कि आपने पढ़ेंगे, आपने शायद आपका जो फिफ्थ चैप्टर है प्रिंसिपल्स ऑफ वेरिएशन, ये हो गया है क्या? प्रिंसिपल्स ऑफ वेरिएशन ठीक है, तो वहाँ पे आपको पढ़ाया गया होगा बेटा कि जो टीएच है थॉमस हंट मॉर्गन, ये किसके ऊपर काम किया था इसने? ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर पे काम किया था। ये जो हाउस फ्लाई है इस पे ही काम क्यों किया था? क्योंकि इसकी जो लाइफ स्पैन है ये बहुत कम होती है, ये वन वीक में होती है एंड इसमें ऑफस्प्रिंग जो होते हैं वो बहुत पैदा होते हैं। इसमें इसने अलग-अलग, अ, ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर को, अ, क्रॉस किया था। जो फीमेल होती है वो बड़ी होती है, जो मेल होता है वो स्मॉलर होता है। इसके बाद व्हाइट आई वाली फीमेल को रेड आई वाले मेल के साथ क्रॉस किया, फिर उसने वेरिएशन देखा कि आने वाले बच्चे जो है वो व्हाइट आई के साथ पैदा हो रहे हैं, रेड आई के साथ पैदा हो रहे हैं, इनके जो विंग्स थे वो कैसे पैदा हो रहे हैं। और इसमें इसी को क्यों चूज किया था? क्योंकि इसका जो लाइफ स्पैन है वो थोड़ा कम था एंड बहुत जल्दी बहुत ज्यादा ऑफस्प्रिंग दे रहा था। ठीक है, तो अपने को ये बात याद रखनी है बेटा कि टी एच मॉर्गन ने किसके ऊपर काम किया था करके। वेरी क्लियर बेटा। एंड इसने भी बहुत अच्छा, अ, काम किया है बेटा Mutation पे। ठीक है, लेकिन इनिशिएट जो करने वाला था आप ऐसे बोल सकते हो कि वो, अ, ह्यूगो डेवारिस था। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट थर्ड पॉइंट पढ़िए बेटा इसका। हम्म। ठीक है बेटा, तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स लिए गए थे इस थियरी के अगेंस्ट कि देखिए ये Mutation जो हो रहा है ना, one in a one million, one in a one million मतलब पता है कितना हो गया, दस लाख में से एक स्पीशीज को ऐसा होता है। फॉर एग्जाम्पल अब ऐसा इमेजिन कीजिए दस लाख स्पीशीज थे, अ, टिक के एंड जिसके ऊपर मैंने पेस्टिसाइड छिड़का, तो दस लाख में से नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे स्पीशीज मर गई, इकलौता एक था जो नहीं मर पाया था। वेरी क्लियर। तो इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, one is to one million. ठीक है बेटा, ये बात बोला है वो। ठीक है, Mutation आर जनरली रिसेसिव। देखिए जितने भी Mutation हुए हैं ना वो रिसेसिव फॉर्म में ही एक्टिव होते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये हीमोग्लोबिन है, ये तो हीमोग्लोबिन ए है, ठीक है, एंड फीमेल के पास भी हीमोग्लोबिन ए है, तो ये नॉर्मल हो गया। अब होता है haemoglobin S and haemoglobin A, तो ये वाला जो है ये हेट्रोजाइगस फॉर्म है। disease कब होगा वो? disease होगा, ये होगा रिसेसिव एंड मम्मी के पास से भी आ गया रिसेसिव। ठीक है बेटा, तब जाके ये रिसेसिव फॉर्म में ये Mutation बड़े एक्टिवेट हो जाते हैं। ठीक है, इसके बाद ऑर्निथेला रेमार्कियाना is having abnormal number of chromosomes. ठीक है बेटा, इसके अलग-अलग स्पीशीज में कभी-कभी वेरिएशन आता है क्रोमोसोम नंबर में। ठीक है, जैसे अगर आप ह्यूमन में बोलेंगे तो आपको पता है।
कि ह्यूमंस में mostly commonly 46 number of chromosome होते हैं, लेकिन कुछ केसेस ऐसे हो सकते हैं कि क्रोमोसोम नंबर एक एक्स्ट्रा आ जाए। तो आपको पता है बेटा ट्राइसोमी 21, ट्राइसोमी 21 मतलब डाउन सिंड्रोम होता है, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है 21 क्रोमोसोम में। अब 46 क्रोमोसोम हो गए या 47 हो गए उस ऑर्गेनिज्म में, 47 हो गए। वेरी क्लियर बेटा। तो क्रोमोसोम नंबर ना कभी-कभी अल्टरेशन होता है जिसकी वजह से Mutation होता है। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। तो ऑर्निथेरा लेमार्कियाना के भी सात डिफरेंट स्पीशीज है, ठीक है। अब देखिए ये नीचे वाला पैराग्राफ कितना इजी है, आपको पता है बेटा। हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में दिया है कि हार्डी एंड विनबर्ग ने इसको दिया था 1903 में, ठीक है। इसके पहले भी, इसके अलावा भी हार्डी विनबर्ग कैस्टल लॉ भी दिया गया था, ठीक है। तो इतना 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसके ऊपर के जो mcq है वो याद रखना है आपको। और मैंने आपको बताया था कि जो ऑर्गेनिज्म है वो क्या है, वो ए है, ए की फ्रीक्वेंसी क्या कहलाएगी, पी, ठीक है। दूसरा जो रहेगा ऑर्गेनिज्म वो रहेगी वो रहेगा बेटा स्मॉल है, और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, पी, और पी प्लस क्यू क्या रहेगा, हमेशा वन रहेगा, ठीक है। इसको स्क्वायर भी कर लीजिए, P plus Q whole square is equals to one, P square plus two P Q plus Q square is equals to one, ठीक है। पी स्क्वायर क्या रिप्रेजेंट कर रहा था बेटा, होमोजाइगस डोमिनेंट, ये रिप्रेजेंट कर रहा था homozygous recessive, and two P Q represent कर रहा था हेटेरोजाइगस। और मैंने आपको बताया था ये टू पी क्यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, capital A small A, capital A small A heterozygous, it is also called as carrier, है ना। याद है बेटा, ये कुछ भी इसमें कुछ भी ऐसे पढ़ाने लायक नहीं है, या फिर इसमें कोई एक नई अपने को नई चीज पता चलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है यहाँ पे, ठीक है बेटा। तो बाइनोमियल इक्वेशन है करके, ठीक है। तो ये अपने को ऑलरेडी बहुत अच्छे से पता है, इसको अपन बहुत अच्छे से स्किप कर सकते हैं। अच्छा, ये पॉइंट जरूर याद रखेंगे बेटा, ये हमेशा पूछा जाता है, which are the factors which can affect Hardy Weinberg equilibrium. Hardy Weinberg के सिद्धांत को या इक्विलिब्रियम को कौन डिस्टर्ब कर सकता है, मतलब P plus Q does not equals to one, ऐसा कब होगा, जब होगा Mutation, ठीक है बेटा। Mutation हो गया तो भी हो सकता है, ठीक है। अगर जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो है, मैंने बताया था ना आपको कि 900 ऑर्गेनिजम्स थे, 900 व्हाइट थे, वो काले लोगों को परेशान करने लगे। सबसे पहले 25 जो काले लोग हैं वो निकल गए, माइग्रेट हो गए, फिर 25 लोग माइग्रेट हो गए, फिर 25 लोग माइग्रेट हो गए, फिर 25 लोग माइग्रेट हो गए। इस तरह से करते करते जब बार बार जीन माइग्रेशन हुआ तो उसको मैं क्या बोलूंगा बेटा, उसको मैं बोलूंगा जीन फ्लो। तो ये भी अपने को पता है। तो P plus Q is equals to one नहीं होगा, क्योंकि अभी क्या हो गया है, ये जो Q है वो निकल गया, तो 0.1 निकल गए हैं, ओरिजिनल पॉपुलेशन अभी 0.9 ही रह जाएगी। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए।
natural selection है बेटा, जैसे मैंने आपको बताया था कि black moth and white moth थे, तो ब्लैक मॉथ की पॉपुलेशन बढ़ गई एंड व्हाइट मॉथ की पॉपुलेशन घट गई, ठीक है। तो कहीं ना कहीं नेचर ने उसको सिलेक्ट कर दिया है, वेरी क्लियर। तो कहीं ना कहीं वो भी, अ, इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब कर सकता है, ठीक है। जेनेटिक ड्रिफ्ट मैंने आपको बताया था कि दो तरह के ऑर्गेनिज्म है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है। अब यहाँ पे हुआ कि ये वाले जो पॉपुलेशन है ड्यू टू अर्थक्वेक या एनी नेचुरल डिजास्टर या बीमारी की वजह से मर गए, तो ये वाले जो कंट्रीब्यूट कर रहे थे वो 0.6 थे, ये वाले जो कंट्रीब्यूट कर रहे थे 0.4 थे। अब ये वाले 0.4 वाले मर गए हैं, तो अब इक्वेशन डिस्टर्ब हो गया ना, क्योंकि यही वाले बचे हुए। वेरी क्लियर बेटा। तो इसको मैंने जेनेटिक ड्रिफ्ट को बोला था। What is the alternate name of genetic drift? Vineet, Vineet, what is the alternate name of genetic drift? Vineet is there? बोलो, what is the alternate name of genetic drift? पता है? सिवाल राइट इफेक्ट। बेटा मैंने बताया था ना, इसको बोलते हैं सिवाल राइट इफेक्ट, या इसको आप बोल सकते हो bottleneck इवेंट। यस, इसको अपन क्या बोलेंगे? Bottleneck effect बोलेंगे या सिवाल राइट इफेक्ट बोलते हैं, ठीक है। जेनेटिक ड्रिफ्ट को, जेनेटिक ड्रिफ्ट का मतलब क्या है फिर से समझ लीजिए। ऐसा होता है कि कोई नेचुरल कैलामिटी की वजह से दो तरह के ऑर्गेनिजम्स थे। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे ए ऑर्गेनिज्म है, यहाँ पे बी ऑर्गेनिज्म है। Due to any natural calamity, due to, uh, earthquake आ गए या बाढ़ आ गई, बेटा म्यूट कर लीजिए, ठीक है, म्यूट कर लो बेटा, ठीक है। Due to any natural calamity और कुछ वजह से ए पूरा खत्म हो गया, ठीक है बेटा। तो इसका बचा हुचा खाना, इसका बचा खुची जितनी भी चीजें हैं वो किसको मिलेगी? बी को मिलेगी। तो इसी को बोलते हैं बेटा जेनेटिक ड्रिफ्ट, या इसको आप सिवाल राइट इफेक्ट भी बोल सकते हो, या इसको आप bottleneck इवेंट भी बोल सकते हो। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए, तो एंड लास्ट जो है बेटा वो है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। तो आपने बताया ना बेटा, ह्यूमंस में भी, अ, जब, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते रहता है तब क्या होता है कि <clears throat> मियोसिस की स्टेजेस आती है पैचेटिन, एंड इसमें क्रॉसिंग ओवर होता है बेटा, एंड जिसकी वजह से नए कैरेक्टर्स देखने को अपने को मिलते हैं, है ना, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी Synthetic theory, ठीक है। तो अपन ने सबसे पहले अभी अभी क्या देखे हैं, सबसे पहले अपन ने देखे हैं बेटा Lamarkism, उसके बाद अपन ने देखे Darwinism, उसके बाद अपन ने देखे mutation theory by Hugo de Vries, ठीक है। एंड जो सबसे लास्ट, अ, जो थ्योरी है बेटा इसको आप बोल सकते हैं Synthetic theory. इसके बाद अपन ने, अ, बीच में ऑगस्ट विजमैन वाली थ्योरी भी देखे थे, ठीक है। तो ये लास्ट जो थ्योरी है इसको अपन देखते हैं। ये जो फोर्थ था इसने, अ, किसको डाल दिया था, हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम को बीच में डाल दिया था, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद सिंथेटिक थ्योरी को स्टार्ट करेंगे बेटा अपन, ठीक है। तो बहुत ईजी चैप्टर है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाएँगे ना तो ये बहुत ज्यादा ईजी चैप्टर है बेटा, ठीक है। देखिए ये इतनी सारी चीजों को उसने इंक्लूड किया है। स्पीसिएशन मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। ये तीन से चार पेजेस है बस, एंड इसके बाद फिर ह्यूमन evolution हो जाएगा स्टार्ट, ठीक है। मैं चाहता हूँ बस हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको कॉन्फिडेंस आए बेटा इस पे, ठीक है। आ, तो ठीक है, एक थोड़ा सा यहाँ तक ही पढ़ लेंगे अभी अपन दो मिनट में, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। चलो पढ़ो बेटा इसको, विनीत पढ़, विनीत पढ़, तू पढ़ बेटा, हम्म पढ़, ये यहाँ से पढ़ो बेटा, यहाँ, हाँ Synthetic theory, ठीक है, ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ, ठीक है, एक सेकंड रुको, ठीक है बेटा। देखिए अब यहाँ पे क्या है, ये जो Synthetic theory है, म्यूट कर लो बेटा, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो Mutation theory है ना, ये सभी लोगों के अच्छी अच्छी पॉइंट्स को उसने मिक्स कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि Darwin failed to explain the variation could appear, ये कुछ चीजें थी कि डार्विन की भी गलत हुई थी, जैसे उसने वो अभी, अ, बताया था ना एक थ्योरी उसकी जो गलत हो गई थी बेटा, उसको हटा दिया था। ऑगस्ट विजमैन की जो थ्योरी थी उसको इंक्लूड किया था। आपको पता है ना ऑगस्ट विजमैन ने बोला था कि unless and until germ plasm पे इफेक्ट नहीं करेगा, चूहों की टेल को उसने कट किया था बेटा, उसने बोला कि अनलेस एंड अनटिल उसके जर्म प्लाज्म पे इफेक्ट नहीं हो रहा है तो वो कैरेक्टर इनहेरिटेंस नहीं होता है। फिर देखिए नियो Lamarkism को इंक्लूड किया है, कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे थे use and disuse of organ को, उसको यूज किया है उसने। फिर हक्सले, ठीक है, फिर विजमैन, फिर हैकल, फिर जीजी सिम्पसन, ठीक है, जीजी सिम्पसन एंड, अ, जो ये है उसको सपोर्ट किया था, ठीक है, Darwinism को। तो डार्विन के बहुत सारे पॉइंट्स को लिया गया था, ऑगस्ट विजमैन के पॉइंट्स को लिया था, ह्यूगो डिवेरिस के पॉइंट्स को लिया गया था। इन सारे जो इनके अच्छे अच्छे पॉइंट्स थे वो सबको मिला के एक न्यू थ्योरी बनाई गई थी, जिसको अपन बोलते हैं Synthetic theory ऑफ evolution, या इसको नियो Darwinism बोलते हैं। और इसको देखिए, ये जो नियो Darwinism क्यों बोल रहे हैं इसको, क्योंकि ये 90% ऑफ द जो कंट्रीब्यूशन था इसमें, मतलब 80% ऑफ द कंट्रीब्यूशन जो था वो डार्विन का था। कि डार्विन की थ्योरी बहुत ज़्यादा सही थी, हाँ, लेकिन कुछ कुछ थ्योरी ऑगस्ट विजमैन की भी सही थी, ह्यूगो डिवेरिस की भी Mutation वाली थ्योरी सही है। तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने बोला कि नहीं, इसको अपन बोलेंगे नियो Darwinism या synthetic theory of evolution. And ये सबसे लेटेस्ट थ्योरी थी एंड इसमें बहुत सारे लोगों ने हामी भरी थी कि हाँ ये थ्योरी थ्योरी सही है करके। तो नियो Darwinism को सपोर्ट करने वाले साइंटिस्ट थे हक्सले, विजमैन, हैकल, जीजी थॉम्सन, इन सबने सपोर्ट किया था बेटा, ठीक है। एंड इसके बाद जो R A Fisher, Sewall Wright, Mayr, natural selection by synthesis. हाँ आगे बोलना। निशिका से संपर्क टूट गया है लगता है अपना। ओके ठीक है, मैं पढ़ देता हूँ बेटा। चलिए देखिए, सीधी साफ बात यह है कि यहाँ पे क्या बोला है बेटा, Mutation जो होगा ना वो दो तरह से हो सकता है। अब यहाँ पे क्या बोला है, नंबर एक, इसने बोला है कि पॉइंट Mutation हो सकता है या जीन Mutation हो सकता है, ठीक है। देखिए आपको पता है बेटा, एक देखिए ये है आपको पता कि ये है वन पेयर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है, ये है दूसरा पेयर ऑफ क्रोमोसोम, एक मम्मी से आया एक पापा से आया, ये है तीसरा पेयर ऑफ क्रोमोसोम, एक मम्मी से आया। इस तरह से चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, देर आर 23 क्रोमोसोम जो एक मम्मी से आया है एक पापा से आया है। क्रोमोसोम में कुछ गड़बड़ी नहीं है, इसके ऊपर होते हैं बेटा लोकस, ये क्रोमोसोम है, इसके ऊपर होते हैं लोकस एंड लोकस पे प्रेजेंट होते हैं जीन। अब क्रोमोसोम में तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इनके छोटे-छोटे से जीन में प्रॉब्लम है। देखिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम में ये डाल सकता है, कैसे कि अगर मैं बोल रहा हूँ बेटा कि ये एक क्रोमोसोम है, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि ये एक क्रोमोसोम नंबर है 11, ठीक है, ये है क्रोमोसोम नंबर 11। अब इस क्रोमोसोम 11 के एक जीन के ऊपर Mutation हो गया, एक सिंगल Mutation हो गया है। इसकी वजह से पता है क्या हो सकता है, इसकी वजह से एक बहुत बड़ी बीमारी हो सकती है जिसका नाम है बेटा सिकल सेल एनीमिया, ठीक है। तो इसकी वजह से जीन Mutation भी हो सकता है। दूसरी बात यहाँ पे उसने बोला है क्रोमोसोमल Mutation. क्रोमोसोमल Mutation मतलब इसमें आप ऐसा बोल सकते हो कि एक क्रोमोसोम ऐड हो गया या सब्सट्रैक्ट हो गया, या उसका डिलीशन हो गया, या इसका डुप्लीकेशन हो गया, या एडिशन हो गया, या इन्वर्शन हो गया, या ट्रांसलोकेशन हो गया। फॉर एग्जाम्पल इसको ऐसे समझते हैं एवरीवन, सभी को मेरी आवाज सुनाई दे रही है ना? ठीक है, सभी को सुनाई दे रही है ना बेटा? ठीक है, ओके, चलिए ये देखिए, मैं बोल रहा हूँ कि ये जो है ये एक क्रोमोसोम है, ठीक है, नॉर्मल एक क्रोमोसोम है ऐसा, ठीक है। अब इस क्रोमोसोम के एक पर्टिकुलर जगह पे, एक पर्टिकुलर लोकस पे एक एक जीन होता है, ठीक है। ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये सी, ये डी, ये ई, ये एफ, ये जी, ये एच, आई, जे। इस तरह से कंटिन्यूस यहाँ पे अलग-अलग जीन्स प्रेजेंट है। बट आपको पता है बेटा कि क्रॉसिंग ओवर होते समय या फिर जीन प्रॉपरली ना बनने की वजह से कभी-कभी ये हो सकता है कि इस क्रोमोसोम पे ये वाला जो एरिया है, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूं कि इतना एरिया कट हो गया, ठीक है, यहाँ पे A B C D E F G H I, I भी है, लेकिन ये जे वाला जो एरिया है ये गायब हो गया इस क्रोमोसोम में। मतलब हो सकता है ड्यू टू रिकॉम्बिनेशन, हो सकता है कि डीएनए अच्छे से डुप्लीकेट ना हो पाया हो एंड जिसकी वजह से क्रोमोसोम्स जो है, ये जो क्रोमोसोम है प्रॉपरली कॉपी नहीं हो पाए हो एंड जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि some part of that chromosome, some part of that chromosome कुछ गड़बड़ हो जाए या डिलीशन हो जाए या इन्वर्शन हो जाए। फॉर एग्जांपल इन्वर्शन अगर मैं बोलूं तो इन्वर्शन भी हो सकता है बेटा इसमें, कैसे कि मैं बोल रहा हूं कि इन्वर्शन हो गया, आइडियली ऐसा होना चाहिए, हो गया एफ जी एच आई, ये इन्वर्शन हो गया ना, क्योंकि ये क्रोमोसोम इधर वाले हिस्से के थे, ये इधर चले गए, इन्वर्शन हो गया। इसमें डिलीशन भी हो सकता है, डिलीशन या डुप्लीकेशन भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे है A B C C C C C, continuously C C repeat हो रहा है, मतलब ये क्या हो गया, डुप्लीकेशन हो गया। ये भी गलत है क्योंकि हो सकता है कि डी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा हो क्रोमोसोम में, हो सकता है कि वो कोई तो भी प्रोटीन के लिए जीन हो, हो सकता है वो कलर ब्लाइंडनेस से बचा रहा हो, हो सकता है कि वो सिकल सेल होने से बचा सकता है, ठीक है। तो ऐसे भी अ, बहुत सारे क्रोमोसोम्स में प्रॉब्लम हो सकती है बेटा कि जिसकी वजह से Mutation, Mutation की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। निशिका को एडेड, ऐड हो चुकी है बेटा निशिका, ठीक है। चलिए ओके, तो अपने को पता है ऐसा भी हो सकता है। तो ये जो है ये क्रोमोसोम के एक छोटे से जीन की प्रॉब्लम है, gene mutation. And chromosome mutation मतलब क्रोमोसोम का एक पार्ट कट चुका है या वो डुप्लीकेट हो चुका है, addition, subtraction, division, inversion, translocation. Translocation भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोल रहा हूँ बेटा कि यहाँ पे ए बी सी डी नहीं है, सीधा जे आ गया, जे आ गया, उसके बाद ई नहीं आया, उसके बाद एफ आ गया, उसके बाद यहाँ पे ए आ गया। तो ट्रांसलोकेशन होना मतलब जीन्स का एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसलोकेशन हो जाना, क्रोमोसोम के हिस्सों का ट्रांसलोकेशन हो जाना। तो ये किस किसकी बीमारी है? ये क्रोमोसोम एब्रीवेशन है बेटा। वेरी क्लियर, समझ में आ रहा है? तो एक बार मैं इसको फिर से पढ़ देता हूं।
Specific type of gene present in specific chromosome at a specific location, जैसे ए ए की जगह पे रहेगा, बी बी की जगह पे रहेगा, सी सी की जगह पे रहेगा, तभी उसका फंक्शन बराबर होगा। अगर ए ई की जगह पे चला गया या डी की जगह पे चला गया या एफ की जगह पे चला गया तो बहुत बड़ी गड़बड़ होने की चांसेस है बेटा, एंड इसकी वजह से Mutation हो सकता है, ठीक है। तो characteristic of a particular species, a change in the number of chromosome, polyploidy, polyploidy और the structure due to deletion, addition, inversion can bring about the variation in the phenotype. अब ऐसा भी हो सकता है कि इस क्रोमोसोम की गड़बड़ी की वजह से आने वाले बच्चे का फिनोटाइप चेंज हो जाए। हो सकता है कि उसको कोई बीमारी हो जाए, हो सकता है कि उसका एक हाथ एक्स्ट्रा आ जाए, छह उंगलियाँ हो जाए, या फिर हार्ट में छेद आ जाए। ये सारी चीजों की वजह से ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है बेटा। तो Mutation जो है वो दो तरह के हो सकते हैं। एक हो सकता है जीन Mutation, देखिए ये मैंने पढ़ाया नहीं बेटा, ठीक है, इसको आप बोल सकते हो पॉइंट Mutation भी बोल सकते हो, ठीक है, इसको आप पॉइंट Mutation बोल सकते हो। दूसरा जो है वो है क्रोमोसोम, ठीक है। तो इसको आप, अ, फ्यूचर में, अ, अगर आपको सर पढ़ाएँगे, आरडीएस सर बहुत अच्छे से पढ़ाएँगे, इस मेरे से तो दस गुना अच्छे से पढ़ाएँगे इस चीज को। तो ये जो जीन Mutation है ना बेटा, इसको आप बोल सकते हैं कि ये है मेंडेलियन डिसऑर्डर। इसको आप क्या बोलेंगे? मेंडेलियन डिसऑर्डर बोलते हैं। एंड क्रोमोसोम का ऐड सब्सट्रैक्ट होना, ये जो होता है इसको बोलते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। इसको क्या बोलते हैं बेटा? क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, ठीक है। मेंडेलियन बोलता है मतलब पॉइंट Mutation हुआ, जीन Mutation हुआ, सारे क्रोमोसोम बराबर है, सारे क्रोमोसोम बराबर है, लेकिन एक क्रोमोसोम के किसी तो भी एक जीन में Mutation आ गया, तो इसको बोल सकते हैं जीन Mutation. एंड पूरा का पूरा क्रोमोसोम में कुछ तो भी गड़बड़ी हो गई कि उसका एक पार्ट डिलीट हो गया, सब्सट्रैक्ट हो गया, ऐड हो गया, इन्वर्ट हो गया, उसको अपन क्या बोलेंगे बेटा? इसको बोलेंगे क्रोमोसोमल Mutation. वेरी क्लियर, ठीक है। अब इसके बाद आता है भैया आपका Lederberg रेप्लिका plating experiment. मैंने आपको बताया था बेटा उस टाइम पे कि एक ऐसा मिस्टर बीन जो थे, मिस्टर बीन ऐसे ही बैठे हुए थे एक प्लेन में, अचानक से जो पायलट था उसको अटैक आ गया था, ठीक है। एंड अटैक आने के बाद ये सीधा चले गए पायलट की कैबिन में, बोले कि मैं ड्राइव कर सकता हूँ, मुझे अलाउ कीजिए। उन्होंने पूरा वो प्लेन बहुत अच्छे से लैंड भी कराया था। वेरी क्लियर बेटा। तो चुनौती आने के बाद अपने को पता चलता है कि किस ऑर्गेनिज्म में किस तरह की पोटेंशियल है एंड वो किस तरह से सरवाइव कर सकता है करके। तो मैंने आपको इसमें बताया था बेटा कि दो तरह के ऑर्गेनिजम्स थे, एक था ए, ए जो है वो लाल कलर का था, बी जो है वो मैं बोलता हूँ बेटा ब्लू कलर का था।
अब इन दोनों के ऊपर मैंने स्टैंपिंग किया था, मैंने न्यू पेट्री डिश में इनको डाला था एंड इसके बाद थर्ड स्टेप में इसके ऊपर मैंने क्या डाला था बेटा, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, मतलब एंटीबायोटिक्स डाल दिया था। तो मैंने ये पाया कि ये जो ए वाले हैं, ये ए वाले सारे के सारे मर गए, ये भी मर गया, ये भी मर गया, ये भी मर गया, ये सारे के सारे रेड वाले मर गए। लेकिन मैंने ये पाया ये जो ब्लू वाले थे ये सरवाइव कर गए। कैसे सरवाइव कर गए? क्योंकि इनके पास ऑलरेडी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की पावर थी एंड जिसकी वजह से जब चुनौती आई तब जाके पता चला भैया कि ये तो ऑलरेडी बहुत सर्वाइवर लोग हैं, इनके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स पहले थे, इनमें ऑलरेडी Mutation हो चुका है। वेरी क्लियर बेटा। तो यही देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस थ्रू पेरेंटल जनरेशन से तो वो थे ऑलरेडी, ठीक है बेटा। तो इसको भी ठीक है पढ़ ही लेते हैं अपन। आपको पता है ना मैंने Joshua Lederberg and Esther Lederberg के बारे में बताया था बेटा, वो हस्बैंड वाइफ थे एंड इनको नोबेल प्राइज भी मिला था 1956 के आसपास, 1953 या 1956, ठीक है बेटा। तो इसको याद रखेंगे, ठीक है। पढ़ लीजिए निशिका, इसको बेटा पढ़ लीजिए। ठीक है बेटा। तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है ये, इसको दो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपने तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश किया। लेमार्क क्या बोलता है, लेमार्क ने इसको बोला कि अभी जो चेंजेस आए हैं, चेंजेस आने के बाद ये वाला जो कॉलोनी थी बी वाली, ये तब जाके सरवाइव हो पाई। लेकिन उसके बाद डार्विन ने बोला कि नहीं, डार्विन ने ऐसा बोला कि इसमें जो Mutation की पावर थी या एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की पावर थी वो पहले से प्रेजेंट थी, ये तो पता अपने को बाद में चला, चुनौती आने के बाद अपने को पता चला, जब उसमें पेनिसिलिन एंटीबायोटिक डाला तब जाके पता चला यार बी वालों के पास तो ऑलरेडी रेजिस्टेंस के पावर थी, ठीक है। इसके ऊपर mcq आता है बेटा कि कब उसको पता चला कि they were having that character इवन बिफोर पेनिसिलिन एडेड, ठीक है, तो ये एक सही आंसर है बेटा उसका, ठीक है। The new environment does not induce their formation, it is select the pre adaptive mutation, ठीक है। तो ऑलरेडी उनके पास ये प्री अडेप्टिव Mutation था एंड एंड पेनिसिलिन डालने के बाद अपने को पता चला कि यार इनके पास इस तरह का Mutation था करके। वेरी क्लियर बेटा, तो ये चीज अपने को बहुत अच्छे से पता है। अब देखिए, ओके, देख पा रहे हैं आप बेटा, ये Joshua Lederberg replica plating experiment है, ठीक है। इसको एनसीईआरटी में भी दिखा दिया हुआ है बेटा, ठीक है। वहां पे colony A and colony B का एग्जांपल दे के समझाया हुआ है, लेकिन एक्चुअली वो replica Lederberg replica plating experiment ही है, ठीक है। तो ये अपने को बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। चलिए ओके बेटा, चलिए तो इसके बाद जो सेकंड पॉइंट इसमें आ रहा है that is genetic recombination, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लेते हैं बेटा, पढ़िए इसको, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। आपको पता है बेटा कि जब मियोसिस होता है तो क्रॉसिंग ओवर में, देखिए by cause due to crossing over बोला गया है यहाँ पे, ठीक है। गैमेट फॉर्मेशन में क्रॉसिंग ओवर करते समय यहाँ पे होता है मियोसिस में, ठीक है। मियोसिस एक ही टाइम होता है बेटा ह्यूमंस में, मियोसिस सिर्फ गैमेटोजेनेसिस के टाइम पे ही होता है एंड स्पर्म एंड ओवम के ऊपर ही होता है वो, ठीक है। दूसरे बॉडी के किसी भी सेल में मियोसिस नहीं होता है, ठीक है। इसके देखिए मियोसिस से होता क्या है, रिडक्शनल डिवीजन क्यों बोलते हैं कि फॉर एग्जांपल ये मैं बोल रहा हूँ 46 है, तो ये होने के बाद ये कन्वर्ट हो जाते हैं 23 23 में, ठीक है। एंड आपको पता है meiosis two is as equivalent to mitosis, तो इसका जब फर्दर डिवीजन होगा तो वो तो रिडक्शनल डिवीजन नहीं होगा, नॉर्मल होगा, एन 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 मतलब 23 23 हो जाएंगे बेटा, है ना। तो मियोसिस इकलौता एक ही बार होता है, मियोसिस वन ही एक्चुअल मियोसिस है, ठीक है। चलिए तो Mutation प्रोवाइड जेनेटिकल वेरिएबिलिटी। देखिए आप एग्जैक्टली आपके पप्पा जैसे नहीं हो, एग्जैक्टली फोटोकॉपी क्यों नहीं बन गए एग्जैक्टली पप्पा की, या फिर एग्जैक्टली फोटोकॉपी ऑफ मम्मी, क्यों? क्योंकि जब स्पर्म फॉर्मेशन होता रहता है या फिर ओवम फॉर्मेशन होते रहता है बेटा, तो इसमें मियोसिस में क्रॉसिंग ओवर होती है एंड यहाँ से इसके कुछ कैरेक्टर्स हो सकता है आपके दादाजी के ये ये जो जीन है, ये जो क्रोमोसोम है, ये मम्मी का रहा होगा, उनके मम्मी का, ये जो रहा होगा उनके पापा का रहा होगा, ठीक है। तो इनमें से अब कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं कि ये जो क्रोमोसोम है ये तो आपके पापा दादाजी का था, लेकिन उसके ऊपर कुछ कैरेक्टर्स आपके किसके आगे, आपके पापा के भी आ गए, ठीक है, पापा के कुछ कैरेक्टर्स आ गए ये मम्मी के क्रोमोसोम में, ठीक है। अब ये जाके एक ओवम बनने वाला है एंड ओवम के बाद यहाँ पे स्पर्म आके उसको फर्टिलाइज करेगा। तो इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि मियोसिस होते समय, ओवम एंड स्पर्म का फॉर्मेशन होते समय वेरिएशन बहुत होता है, इसलिए तो एग्जैक्टली अपन मम्मी पापा की कार्बन कॉपी नहीं होते। हो सकता है कि मम्मी की आँखें अगर ग्रीन है और पापा की आँखें ब्लू है, तब भी आने वाले बच्चे की आँखें ब्राउन होने के चांसेस होते हैं या फिर हेट्रोक्रोमिया हो सकता है। क्यों? क्योंकि रिकॉम्बिनेशन हो रहा है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है natural selection की ये बात कर रहा है बेटा, ठीक है। तो एक बार इसको भी पढ़ लेते हैं बेटा अपन, natural selection एक एक पॉइंट अपन कर लेंगे कवर, ठीक है। चलो निशिका पढ़ो बेटा natural selection. हाँ बस दो मिनट रुक जाओ उसमें, वो तो अपने को पता ही है, ठीक है बेटा। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, सीधी सीधी बात है, पावर ऑफ ओवर प्रोडक्शन की बात कर रहा है। Those who have higher fitness will lay produce more, are more fertile and they will lay more offspring, and ज्यादा ऑफस्प्रिंग रहेंगे तो उनकी रेस ऑटोमेटिकली नेचर को सिलेक्ट कर लेगी, नेचर उनको सिलेक्ट कर लेगा, यही बात बोला है। वो फिजिकली, फिजियोलॉजिकली, बिहेवियरली एनवायरनमेंट को अडेप्ट हो चुके हैं। वेरी क्लियर। जैसे अगर मैं बोलूँ कि जो ब्लैक मॉथ था वो एनवायरनमेंट को अडेप्ट हो गया था, वेरी क्लियर, उसने खुद को छुपा लेना, अ, अच्छे से सीख लिया था, वेरी क्लियर, एंड नेचर ने भी फिर उसको सिलेक्ट कर लिया। क्यों? क्योंकि उसने बहुत ज्यादा फिर ऑफस्प्रिंग ले किए होंगे अपने, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देखिए कितनी इजी चीज बोली गई है बेटा। अब natural selection के ही तीन टाइप होते हैं। एक जो होता है जिसको मैं बोल सकता हूँ बेटा स्टेबिलाईजिंग ग्राफ, याद है ना बाबा, तीन तरह के ग्राफ बताया था मैंने आपको। ये है स्टेबिलाईजिंग ग्राफ, इसी का अल्टरनेट देखिए बेटा नाम क्या है, बैलेंसिंग सिलेक्शन, ठीक है। तो अरे वाह, आपने यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ था ये एग्जाम्पल, तो बेबीज वाला।
इस पे मेरा ध्यान नहीं गया यार, तो ऑलरेडी दिया हुआ था अपने शीट में एग्जाम्पल, नहीं क्या मैंने आपको बताया था कि ये ऐसा है कि ये 2 किलो वाले बच्चे हैं, ये 5 किलो बच्चे वाले हैं, लेकिन जिनका वजन 3 किलो है वही ज्यादा बच्चे बच रहे थे। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो आपको पता है बेटा 3 तरह के, अ, ग्राफ होते हैं, natural selection होते हैं। एक होता है जिसको अपन बोलते हैं stabilising graph, when maximum people take the mean value, सभी के सभी 50 डिग्री सेल्सियस में सर्वाइव करना चालू हो गए, इसको बोलते हैं बेटा क्या बोलेंगे, स्टेबलाइजिंग ग्राफ। अब अच-, ऐसा हो गया कि ये डायरेक्शन हो गया है, मतलब 70, अ, डिग्री सेल्सियस की तरफ सर्वाइव करने लगे, तो उसको क्या बोलूंगा, डायरेक्शनल ग्राफ बोलूंगा। एंड इन दोनों की तरफ से भी अगर डिसरप्टिव हो गया, इधर आप 0 डिग्री सेल्सियस में रहो, इधर आप 100 डिग्री सेल्सियस में रहो, 50 डिग्री वाल-, सेल्सियस वालों का कोई काम नहीं, तो उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, डिसरप्टिव, है ना। तो ये अपन तीनों चीजें पढ़ चुके हैं बहुत अच्छे से। अगर आप चाहते हैं तो इसको एक रीड कर सकते हैं, ठीक है, एक फटाक से रीड आउट कर लो बेटा, निशिका इसको पढ़ लो फटाक से, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। निशिका, काकू, हम्म, आस्था पढ़ रहे बेटा। हम्म, ठीक है, देखिए तो ये जो एग्जाम्पल है बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल है बेटा, कभी-कभी ना इसके आने के बड़े चांसेस रहते हैं। देखिए इसके ऊपर तो ऑलरेडी आ चुका है और ये भी मैंने आपको थोड़ा हल्के में बता दिया था, ठीक है, wing span in birds of a particular weight, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे इसको याद रखेंगे, शायद उसको, अ, बहुत अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ये लेंथ जो होती है ना, फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ बेटा कि ये एक बर्ड है, फॉर एग्जाम्पल ये बर्ड है एंड इसके जो विंग्स है बहुत लार्ज है, इसके बाद एक बर्ड है, इसके जो विंग्स है वो मीडियम है एंड एक जो बर्ड है इसके जो विंग्स है बहुत ही स्मॉल है, ठीक है। अब ये जो छोटा वाला है, ये जो विंग है उसके, ये इतने छोटे हैं कि ये एयर रेजिस्टेंस को बर्दाश्त ही नहीं कर पाते हैं एंड ये बहुत ज्यादा अच्छे से उड़ नहीं पाता है। बड़ा वाला जो है इसके विंग इतने बड़े हैं कि इसको एयर रेजिस्टेंस बहुत झेलना पड़ता है, इतना ज्यादा है कि वो बॉडी के बैलेंस को वेट नहीं कर पाता है एंड वो भी अच्छे से उड़ नहीं पाता है। लेकिन ये जो मिडल वाला है ये इतना अच्छे से वेल बैलेंस, इसके पास लेंथ ऑफ द जो फीदर है, लेंथ ऑफ द जो इसके, अ, विंग है बेटा, ये इतने अच्छे हैं कि ये प्रॉपरली खुद की बॉडी को बैलेंस भी कर पाता है एंड जो एयर का रेजिस्टेंस है उसको भी मैनिपुलेट कर पाता है। वेरी क्लियर। ये क्वेश्चन मुझे ऐसा लग रहा है कि neet2020 में आ जाएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन ना, देखो अभी ये जो था ना, ये, ये वाला जो था ना एवरेज वेट ऑफ 362, ये ऑलरेडी मेरा ध्यान नहीं गया बेटा कभी, लेकिन ये ऑलरेडी अपने बुक में था और इसी तरह का mcq 2000 नीट 19 में आ चुका है और ये मेरे पास पहले से था, नीट के एग्जाम के पहले से था ये शीट, ठीक है, ठीक है बेटा। तो कहीं ना कहीं इस तरह का एक एग्जाम्पल आ सकता है विंग स्पैन, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप देखिए बड़ा जो विंग थी या जिसके पास छोटी विंग थी, इन दोनों का कोई काम नहीं था, हाँ, लेकिन मिडल जिनकी विंग थी, मैक्सिमम जो लोग थे या बर्ड्स थे वो मिडल वैल्यू को ले रहे थे। वेरी क्लियर। तो ये भी एक उसका एग्जाम्पल है बेटा, ठीक है। चलिए एक सिकल सेल थोड़ी देर में आने वाला है बेटा, कैसे वो, अ, सर्वाइव करने में हेल्प करता है करके, ठीक है। तो दूसरा जो है बेटा डायरेक्शनल या इसको प्रोग्रेसिव, अ, सिलेक्शन भी बोलता है बेटा, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लीजिए बेटा, शायद अपने को एक दो चीजें नई मिल जाए, मिल रही है क्योंकि मुझे तो नई चीजें, ठीक है बेटा, इसको पढ़ लीजिए एक बार, डायरेक्शनल या प्रोग्रेसिव सिलेक्शन, ठीक है। निशिका आस्था पढ़ बेटा।
ठीक है, देखिए अब यहाँ पे बेटा डायरेक्शन आपको पता है एक पर्टिकुलर इस पे, देखिए मैंने आपको बताया था कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाने लगे। मैंने बोला कि अगर अब 100 डिग्री सेल्सियस पे नहीं रहोगे तो तुम वैनिश हो जाओगे। मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी हाइट अभी 6 फीट नहीं होगी तो आप वैनिश हो जाओगे। वेरी क्लियर, 4 फीट एंड 5 फीट वालों का कोई काम नहीं है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अपन जाने लगे। अब यहाँ पे क्या एग्जाम्पल दिए है, देखिए यहाँ पे बोला गया है बेटा कि जिराफ जो है ना ये लॉन्ग नेक की तरफ जाने लगा। फॉर एग्जाम्पल ये मैं बोल रहा हूँ कि ये जिराफ की नेक है, अ, 4 फीट की, ये जो जिराफ की नेक थी ऑन एन एवरेज नॉर्मल जो थी वो 5 थी, लेकिन अब जिनकी जो गर्दन की हाइट है वो 6 फीट नहीं होगी तब तक वो ज्यादा सरवाइव नहीं कर पाएँगे। क्यों? क्योंकि अब जो पेड़ों की जो हाइट है वो 6 फीट से भी ज्यादा हो चुकी है, तो मिनिमम इनकी जो गर्दन है वो 6 फीट की तो होनी चाहिए। 5 फीट वाले जो जिराफ है वो भूखे मर जाएँगे, 4 फीट वाले तो पहले ही मर जाएँगे। वेरी क्लियर बेटा। तो एक तरह से आप ऐसे बोल सकते हो अब 6 फीट वालों का जमाना आ चुका है। 6 फीट की आपकी गर्दन है तो आप सरवाइव करोगे, नहीं तो आप मर जाओगे। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। तो यही बात वहां पे बोलने की कोशिश किया है। दूसरा एग्जाम्पल जो दिया है यहाँ पे वो देखिए, development of resistance to DDT by, uh, mosquito. देखिए डीडीटी ये जो आपको पता है बेटा कि एक वैक्सीनेशन था, अ, ये था, इसके खिलाफ जब ये इसका छिड़काव करते थे ना इनिशियल डेज में, तो इसके खिलाफ, अ, साइमल्टेनियसली मच्छर मर, मर जाते थे। लेकिन धीरे-धीरे आप देखिए, मैं आपको अभी एक थोड़ी देर में फोटो शेयर करूंगा कि गुड नाइट के कॉइल के ऊपर ही मच्छर बैठा हुआ है, उधर बाजू में ही मंडरा रहा है। क्यों? क्योंकि उसने रेजिस्टेंस डेवलप कर लिया है उसके खिलाफ। अब क्या हो गया है कि फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ बेटा कि ये इस तरह का है, मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस, यहाँ पे भी मॉस्किटो है एंड यहाँ पे भी मॉस्किटो है, लेकिन अब यहाँ पे रेजिस्टेंस जो कर पा रहे हैं गुड नाइट कॉइल को, वो ज्यादा सरवाइव करेंगे। तो ये वाले तो ऑलरेडी मर गए, मतलब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन मिल गया है कि भैया अगर तुमको सरवाइव करना है तो तुम जो मॉस्किटो कॉइल है या जो रिफिल है उसके खिलाफ रेजिस्टेंस डेवलप करो, ठीक है बेटा। इसके बाद एक और एग्जांपल यहाँ पे दिया है industrial melanism का। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है कि मैं बोल रहा हूँ कि बेटा ये है व्हाइट और एक है ब्लैक, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि इनिशियल डेज में व्हाइट की तरफ ज्यादा था सर्वाइवल इंस्टिंक्ट, लेकिन धीरे-धीरे क्या हो गया है अब कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पे जाने लगा है वो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर आपकी स्किन ब्लैक हो जाएगी तो ही आप सर्वाइव कर पाओगे, व्हाइट विंग वालों की पॉपुलेशन कम कम होती जाएगी। तो ये भी एक डायरेक्शन को शो कर रहा है, ओके, ठीक है बेटा। एंड लास्ट जो है आपका वो है डिसरप्टिव, या इसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी बोल सकते हो आप, पता है ना सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल चल रहा होगा फिजिक्स में आपका, ठीक है बेटा। तो सेंट्रीफ्यूगल मतलब दूर दूर, ये इस तरह का, वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लेते हैं बेटा, एंड, अ, अपन रुक जाएंगे एक, अ, 2:30 को रुक जाएंगे अपन, ठीक है। चलिए तो इसको पढ़ लेते हैं बेटा। अच्छा एक और बात मैं आपको बता दूं बेटा, कि मैंने आपको सारे mcq दे दिए हैं, ठीक है। ये सारे mcq अपन नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। एंड मैं किसी को भी बोल सकता हूँ कि मेरे को ये पूछ, मेरे को ये बताओ, इसका एक्सप्लेनेशन दो, और नहीं आया तुमको तो मैं तुम्हारी घनी बेइज्जती कर दूँगा सबके सामने, क्लास के सामने। तो अगर तुम चाहते हो तुम्हारी बेइज्जती ना हो तो I want you to read everything, ठीक है। जो except for assertion and reason, assertion and reason नहीं पूछूँगा मैं आपको, लेकिन नीट में आए हुए mcq जो है एक्सरसाइज 1 2 3 ये मुझे चाहिए नेक्स्ट क्लास के पहले आपकी तरफ से, एक्सेप्ट उसमें असर्शन रीजन नहीं रहेगा एंड ह्यूमन evolution नहीं रहेगा, ह्यूमन evolution के क्वेश्चन नहीं पूछूँगा मैं आपको, ठीक है। लेकिन पढ़ना कंपलसरी है आपको। मैं देखता हूँ कैसे तुम्हारा नंबर नहीं लगता तो एमबीबीएस में, ठीक है। चलो पढ़ो इसको, आस्था तू ही पढ़ बेटा। ठीक है बेटा, तो देखिए जो सनफ्लावर है, देखिए यहाँ पे मैंने वही उसी तरह का एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है कि दो तरह के फ्लावर है, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे डेजर्टिफिकेशन हो गया है, यहाँ पे आइस एज आ चुकी है। अब यहाँ पे जो 0 डिग्री सेल्सियस पे रहते हैं उस तरह के ऑर्गेनिज्म रहेंगे, यहाँ पे ऐसे ऑर्गेनिज्म रहेंगे या ऐसे पेड़ पौधे रहेंगे जो 100 डिग्री सेल्सियस पे रह सकते हैं। एक्सट्रीम या फिर एकदम एक्सट्रीम लेवल को उन्होंने चूज कर लिया। देखिए अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो सनफ्लावर थे कैलिफोर्निया के, इन्होंने खुद को एकदम ही ड्राई एरिया के लिए अडॉप्ट कर लिया है। एंड दूसरा जो थे वो वेट एरिया, एकदम गीली जगह चाहिए। 12 सालों में हुआ ये, सिर्फ और सिर्फ 12 सालों में। मतलब अब ये ऐसे इमेजिन करते हैं बेटा कि ये है पूरा ड्राई एरिया, ये है ड्राई एरिया और ये है पूरा, आप ऐसे बोल सकते हो वाटरी एरिया है, ठीक है। इसको अपन बोल सकते हैं वाटर वाला एरिया।
ठीक है। और ये जो है ये ना ही, अ, ड्राई है ना ही वाटरी है, ये मीडियम लेवल का है। लेकिन अब ये जो सनफ्लावर ग्रो कर रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ ड्राई एरिया में ग्रो कर रहे हैं, या तो बहुत ज्यादा वाटर है वहां पे ग्रो कर रहे हैं, जहां पे मिक्सचर है दोनों का, ना ज्यादा ड्राई और ठीक ठाक वाटर, ऐसे एनवायरनमेंट में वो सर्वाइव ही नहीं कर पा रहे। वेरी क्लियर, ये समझ में आ गया बेटा अपने को। तो कहीं ना कहीं इस सनफ्लावर ने एकदम एक्सट्रीम लेवल को चूज कर लिया है, इसने एग्जैक्टली ड्राई या फिर एग्जैक्टली वेट इस सिचुएशन को, अ, ये कर लिया है बेटा, इसलिए इसको क्या हो गया, ये डिसरप्टिव टाइप ऑफ सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। इसकी वजह से न्यू स्पीशीज सब स्पीशीज का भी फॉर्मेशन हो सकता है। हो सकता है कि ये इधर वाला जो था ड्राई वाला, ये एक्सट्रीम ड्राई वाला एरिया था, इसके सनफ्लावर का जो साइज है थोड़ा छोटा हो जाए, ठीक है, या फिर वेट वाले का थोड़ा बड़ा हो जाए, ठीक है, इस तरह का वेरिएशन हो सकता है, ठीक है। जैसे कि अडेप्टिव रेडिएशन भी इसका एग्जांपल हो सकता है बेटा, कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे एक तरह की फिंचेस थी एंड उससे बहुत अलग-अलग तरह की फिंचेस हो गई डिपेंडिंग अपॉन द एनवायरनमेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंसेक्ट खाने के लिए उनकी चोच अलग हो गई, यहाँ पे फ्रूट्स थे तो उनकी चोच अलग हो गई। Very clear. So depending upon the situation उन्होंने खुद को एक्सट्रीम लेवल पे कन्वर्ट कर लिया है। सीड ईटिंग इंसेक्ट अब कम हो चुकी है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ बेटा, ये पहले जो था यहाँ पे मैक्सिमम, अ, जो फिंचेस थी वो सीड खाती थी, लेकिन धीरे-धीरे ये हो गया कि सीड खाने वाली अब जा चुकी है। अब तो यहाँ पे भैया दो ही चीजें अवेलेबल है, एक तो तुम इंसेक्ट खाओ या तो तुम फ्रूट खाओ। ये जो ओरिजिनल पॉपुलेशन थी जो सीड खाती थी वो कम हो गई है। वेरी क्लियर, इंसेक्ट खाने वाले एंड फ्रूट खाने वाले ज्यादा पाए जाएंगे। वेरी क्लियर बेटा। तो ये भी आप ऐसे बोल सकते हो कि एक अडेप्टिव रेडिएशन भी, अ, डिसरप्टिव पॉपुलेशन को शो करता है, ठीक है। तो ये दो चीजें आप कोरिलेट कर सकते हैं, है ना बेटा। तो देखिए इसके नीचे भी इसका ग्राफ दिया हुआ है। ये जो था ये था स्टेबलाइजिंग ग्राफ, ठीक है, ये जो था ये स्टेबलाइजिंग ग्राफ था, ये था डायरेक्शनल एंड ये था डिसरप्टिव, ठीक है, ओके बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए ये industrial melanism का दिया है, कार्बन कार्बुलेरिया, ठीक है। देखिए जो ग्रे मॉथ था बेटा वो था बिस्टन बिटुलेरिया एंड जो ब्लैक मॉथ था इसका था कार्बन कार्बोलेरिया, बिस्टन कार्बोनेरिया, ठीक है। तो ये एक दो एक तीन पेज का बचा हुआ बेटा अपना, ठीक है। एंड इसके बाद तो फिर अपना ह्यूमन evolution चालू हो जाएगा यहाँ से।
Watch me unfold.